करेद दो हम आए हमें इंतिजार है हमार और बताओ कैसा वह इन हमारा कर दो पर दवाल में और खोड़ कन दुट कर दो रोगा सकते हैं कर दें है अल कि यह इए हुआ यह जबा झाल इस ब्लॉड दूर घ्रड नहीं हुआ खुए ग्रेट ग्रेट इंप्रुवमेंट अ हुआ है में यह आद इस ख़िए उन बहुत जब दूर्ड़ हो जब रही ती ओंग बता है तो हम आ चुके हैं और बता और किस किस का कैसे हुआ भई पड़ापट बोलो किस का कैसा हुआ भई कॉंटेस्ट मज़ेदार हुआ नहीं हुआ आज का कॉंटेस्ट थोड़ा अलग साही था किसे की प्रॉब्लम ई आप पड़ोगे तो आपका दिमाग घूमेगा तोड़ा कि क्या कह क्या रहा है सीख लेंगे येस बिल्कुल सिखा देंगे यार आपको दिक्कत कहां ले रहे हो थार्ड वैसे वह वाला कॉंसेट था मेरे साब से कंपेरेटर वाला अगर आपको कंपेरेटर का पता होगा तो आप फड़ा फट कर देते एक दम बिना सोचे समझे दिखाऊंगा कैसे करना है और मैंने वह पड़ा भी रखा है डीटेल में तो उसकी वीडियो को भी आपको बता दूँगा तो आप देख सकते हो सर मैं प्राब्लम समझ जाता हूं बट कोड नहीं हो पाता औक तो यह तो मतलब सबके साथ ही होता है तो अगर मैं प्राब्लम F की बात करों तो प्राब्लम तो समझ में आई जाती है सारी लेकिन कोड यह पाता ना बस वह किआपके लिए भी वह प्राबलम C है वह प्राब्लम E है तो कोई दिखक्ट-वाली बात नहीं है दी तक ही हो पाया बहुत बढ़िया डी तक हो गया और और क्या चाहिए आप तो बिल्कुली दुख्यों रहे हो भाई अभी डी तक तो बहुत सई थे यार कोषण डी वाला कोषण अगर आपने करा है तो आपको डीपी की बेसिक नॉलेज एकदम क्लियार है ठीक है तो DP वाले में तो आपके मज़े आ चुके है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है मज़े करो आप और आगे के अपसॉल्व करो और क्या क्या है भई भई आज कौन सा कौन सा एक्स्प्लें करोगे ओके आएं तो यार अभी बताता हूं लेकिन अभी sorry to say आपके लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं डिसकस होने वाली है मलब EF टाइप में से कुछ भी नहीं करेंगे अपन डिसकस आज क्यों उसका रीजन बताऊंगा तो मैंने जिरो बेस इंडेक्सिंग में जिसने पढ़ा हो का उसको पता होगा जीरो बेस इंडेक्सिंग में इंपुट ले लिया पर मैं जब सॉल्व कर रहा था तो वन बेस इंडेक्सिंग में कर रहा था तो वहां गड़बड होई थोड़ी थी ठीक है तो मुलब सिर्फ एक i को i-1 के चक्कर में मेरा solution गड़बड हो रहा था तो फिर मैं उसमें जदाधा time लगाया कि कहा गलती है आदे घंटे वाद पता चला यह खलती है कि i को i-1 रखना था तो इस चक्कर में फिर में e-5 ट्राय नहीं कर पाया और e-5 ट्राय नहीं कर पाया तो भी नहीं कर पायंग तो certainly for that आविक बट ठीक है मतलब आपकी अप्रोच दी की अलग हो सकती है मेरी अलग है ऐसा हो सकता है बहुत कॉमन चीज है तो आप देख सकते हो फिर भी क्या पता कुछ नए है सीखने को मिले आपको तो इन फोर्थ आम गेटिंग रन टाइम एरर Use DP Knapsack Approach Any Views Yes, DP Knapsack Approach ही लगना था वही में कहरा था कि जिसने D कर लिया उगा उसको DP का basics तो clear होगा उसने करा होगा कुछ नगुछ तीक है क्योंकि घुमा के था problem लेकिन basic knapsack ही था क्या है देख ते ठीक है क्या करूं इसके लिए अच्छा आपका प्राब्लम समझ जाते हो तो जितना प्रैक्टिस कर सकते हो उतना करो जितना कर सकते हो जितना कर सकते हो प्राब्लम कर सकते हो प्राब्लम करो क्योंकि प्राब्लम पढ़ने का एक्सपीरेंस इतना साथ होगा समझने का सॉल्व करने का उससे यह बड़े की चीज़ है, और कोई इसका तरीका नहीं है ठीक है, तो maximum problem solve करो और क्या यही है इसका तरीका तो समझ में तो आ जाता है, देखो, सब कोई, maximum सब को समझ में आदा जाए, तो थोड़ा time हो चुका है जिसे तो थोड़ा experience वाला कोई होगा, तो उसको समझ में आ जाता है problem लेकिन उसको solution ही approach नहीं कर पाता है, वो यह main problem रहती है तो ऐसी आएगा, practice करते रहो, आज आएगा, ठीक है तो भाई, F का editorial देखा, बर समझ नहीं आ रहा, atcoder का editorial नहीं आता, समझ क्या करूँ तो यार, अब क्या करें? मतलब, editorial ऐसे ही होते हैं, कभी-कभी अच्छे होते हैं, कभी-कभी अच्छे नहीं होते हैं, तो उसका तो कोई solution नहीं है ठीक है, तो अब ट्राइ करो, कुछ ना कुछ solution तो मिलेगा, किसी और का solution पढ़ो, शायद कुछ समझ में आजाए, तो करो दो तीन तरीके लगाओ, बरना, F तो मैंने करा नहीं है, तो मैं कुछ कह नहीं सकता अभी, ठीक है, तो, सॉरी, पर दाट, और, करूँगा, मैं भी ट्राइ करता हूँ, देखते हैं, F क्या है, छीक है, फिर, स्टार्ट करें, तो, चलो फिर, करते हैं, स्टार्ट, अपने, तो मैं फोन में एक बार खोल लेता हूँ, आपके, डाउट्स कुछ आएंगे, तो देख लेंगे, तो, काफी सारे लोग नहीं आते हैं, हमारे चैनल पे, तो उसके लिए हम, हमेशा की तरह, अपने इंट्रोड़क्शन से स्टार्ट करते हैं, तो, कभी-कभी एडिटोर्यल होते भी नहीं है, हास ज़सरी बात है, एड़कोडर पैसाएं, और अपने अपने, बढ़े बढ़े अब चेक करें अब आप आई अए नहीं आई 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 अए अए अफ का देखा है तो आई गया होगा तो यह सब क्रेदेशल्स है क्या है क्या है क्या नहीं है जो सब्जेक्ट्स होते हैं मेरे यहां पर होते हैं C++, DSA, Data Structures and Algorithm, CP, Competitive Programming और Interview Preparation तो इन चीजों को मैं cover करता हूँ DSA जहां पर भी आता है वहां पर हम cover करनी कोजिश करते हैं तो एक DSA की playlist चलती है हमारी जिसमें हम theory and basics जो होता है वो cover कर रहे हैं और competitive वाली में हम contest पर discuss करते हैं तो जो वो DSA उसमें competitive के respect में भी topics को पढ़ाते हैं कि एकदम detail में समझ में आए ठीक है तो comparator पढ़ना हो तो लेक्चर बना हुआ है comparator ही नाम है उसका inbuilt sort plus comparator करके एक lecture है वो चेक कर सकते हो आप detail में समझा एकदम comparator का use तो अगर आपको कोई subscription लेना हो on academy पे किसी भी चीज का ठीक है तो आप 10% off extra ले सकते हो यवाला code यूज कर लेना M-I-H-I-R-1-0 फिर हम आते हैं कोई डाउट आ रहे गया चीक है लेट सी लेट सी क्या है सर अपने इंट्रो में ठक जा रहे हैं ठक नहीं रहूं जस्ट हमारे नए व्यूवर्स के लिए इंट्रोड़क्शन है ठीक है आपको तो पता ही है राशिश आप तो पुराने सब्सक्राइबर विवरो हमारे ठीक है तो लाइक करो भाई इसी बात पर वीडियो को आगे बढ़ते तो चरियर अद्र दैवलपर सब्सक्रिप्शन क्या है इसके बारे मैं बताऊंगा फिर हम आगे बढ़ेंगे डिसक्केशन करने के लिए तो Career as a Developer subscription क्या है तो इसमें बहुत सारे topics हम cover करने वाले ठीक है बहुत सारे educator हैं यहां पर cover करेंगे Unacademy के उस पर होगा यह subscription लेने के बाद होगा ठीक है ऐसे तो subscription क्या है कौन ले सकता है क्या क्या इंक्लूजिव है देखते हैं तो इसमें बहुत सारे live shows cover होने वाले Live shows एक-एक particular topic को aim करेंगे ठीक है और कौन ले सकता है इसमें कौन इनलोल करें तो इसका फायदा होगा तो भई Career as a Developer नाम सी समझ में आ रहा होगा जो software development में अपना future देख रहा है ठीक है इसमें पॉलेज में हैं इसमें पॉलेज में हैं या just graduated है जोब की तलाश में है समझे रहे हैं तो उसके लिए एक आम की चीज हो सकती है तो उन सब बच्चों के लिए ये बहुत काम का हो सकता है इसमें बहुत सारे live shows होगे जो आपके फाइदा करवा सकते हैं क्या होंगे बात करते हैं तो one of the show होगा hiring से related तो hiring में क्या होगा भई hiring से related show में live show होगा weekly ठीक है तो जिसे ये live होगा तो आप interact भी कर सकते हो तो hiring से related क्या होगा hiring जो updates निकलती हैं start-ups में और big companies में tech companies में software developer दो नॉर्मल सी बात है obvious है tech company होगी तो tech company, big tech company अपना start-ups में जो positions निकलती है कि भई अभी भी चल रही है कुछ कुछ ओपनिंग्स तो वो सब आपको महाँ पर detail मिलेगे क्योंकि अब ऐसे इंटरनेट पर search करोगे तो 10 जगे आता है कहां पर आप rely कर सकते हो समझ रहे हो तो यहां पर आपको सब कुछ मिलेगा इसकी guarantee होती है तो सब कुछ मिलेगा यह cover तो हो गई आप apply कर सकते हो eligible हो या नहीं apply कर सकते हो तो कैसे कर सकते हो पूरी detail देंगे ठीक है ऐसा नहीं होता लिख दिया हमाँ पर SDE1 के लिए opening है बताया है नहीं के चार साल के experience चाहिए ठीक है तो आप फस जाओगे आप तो कॉलिज में हो या कॉलिज ग्रेजुएट हो जस्ट तो वो सब क्लियर एकदम बताया जाएगा कि कौन कहां पर apply कर सकता है और कैसे कर सकता है तो हाइरिंग से related जो show है तो हाँ पर ये कवर हो गया आगे बढ़ो फिर आता है हमारे पास एक कोडशेफ को अपरोच कैसे करना है उसका show तो उसमें हम कोडशेफ में rating, ranking, practice कैसे करनी है इन सब के बारे में बात करते है प्रक्टिस की करते हैं प्राब्लम्स की तो उसके बारे में डीटेल में बताऊंगा आगे एक slide है उसके लिए अपने फिर एक show आता है PPT से related pre-placement talk होता है HR आते हैं companies के और वो अपने hiring process के बारे में detail देते हैं और अपनी company के बारे में बताते हैं तो वो सारी चीज़ें आपको यहां पर cover हो जाएगी ठीक है तो अगर आपके यहां college में आती है companies आपको पता होगा कोई भी company आती है तो पहले PPT होती है pre-placement talk placement से पहले वाली talk फिर उसके बाद hiring चालू होती है process जो भी होता है coding round फिर interviews and all ठीक है तो वो चीज़ यहां पर replicate करी जाएगी ठीक है तो जिसके आप companies नहीं आती है उसको आइडिया भी लग जाएगा कि भई वो उनकी requirement क्या है company के आपसे candidate से वो क्या expect कर रहे है तो और process क्या है कितने interviews होंगे technical कितने होंगे HR कितने होंगे तो वो सब detail आपको पता चल जाएगी तो उससाब से आप prepare भी कर सकते हो फिर हम आते हैं भई interview problems के एक show पे उसमें top interview problem को हम solve करते हैं top 20, top 30 ऐसे करके जित्ती भी problems एक्तम होती है समझ रहे हो detail में brute force यो optimal तरीके तक हम जाते हैं जैसे हम इंटर्वी में बताना होता है तो अगर कोई नई problem भी आएगी तो आपका इतनी practice होगी approach आप वही लोगे basic से start करोगे brute force और धीरे-धीरे से optimize करोगे यह उनको चाहिए भी होता है तो आपकी बड़िया practice हो जाएगी top interview problem जो popular है उनको example लेकर ठीक है कैसे solve करना है कैसे approach करना है फिर हम आते हैं project से related workshop है project वाले में क्या होता है project में अगर आपको कुछ भी doubt है क्या बनाना चाहिए कि कुछ बनाया है तो add कर सकते है नहीं उसमें कुछ add हो सकता है नहीं और कौन-कौन से इस बड़िया बड़िया आइडिया है जिसमें project बना सकता हूं तो यह सब आपका यहां पर cover होता है ठीक है इसकी एक slide है उसमें दुबारा बात करेंगे फिर एक show आता है हमारा जो top companies में लोग पहुंचे हुए है जो founders हैं अभी समझ लो बड़ी-बड़ी start-up के co-founders है तो वो सब आपका यहां पर अपनी journey discuss करेंगे क्योंकि आपको भी उसी field में जाना है तो आपको तो फाइदा ही मिलेगा लाइफ जर्नी से कि भई क्या पात उन्होंने follow करा क्या resources लिए थे, DA से कहां से पढ़ा था पढ़ा भी ताया नहीं किसकी importance जादा है तो वह experience है वह तो सही बताएँगे ना तो बहुत सार अप ऐसे show होंगे उसमें इस सब डिसकस होगा ठीक है तो लाइफ जर्नी के बारे में आपको पता चलने वाला है तो उसे आप बहुत सारी सीख ले सकते हो क्या गलतिया नहीं करनी है अपने को ठीक है तो ऐसी बहुत सारे शो होंगे तो यह सारे लाइफ शोंगे और अनकैडमी के प्लाटफोर्म पे होंगे तो इसके सार्थ तो आपको मौक इंटर्विव में पार्टिसेपेट करने का भी मौका मिलेगा तो एकदम पार्टिसेपेट करोगे आप लाइफ उसके बाद आपको फीड़बैक भी मिल जाएगा तो आप इंप्रूब भी कर सकते हो असले वाले इंटर्विव में एकदम रियल वाला की तरह होगा ठीक है ऐसा नहीं होगा की मदाग कर रहे हैं इंटर्विव जोगा एकदम रियल वाला होगा बस यह नहीं होगा कि आपको जॉब मिल जाएगी ऐगर आपने बढ़िया दे दिया तो है तो मौके इंटर्वियू में पार्टिस्पराइट करने का मोका मिलेगा यह सब है एक ट्रिपल नाइन में लेकिन आपको होगा पिलेगा एक डबल नाइन में क्योंकि अपको उड्यूस करो के है हमाई एचर बढ़न जीरो प्रोजेक्ट से रिलेटेड शो होगा तो इसमें वस यह है बेसिक कि आपको अगर एक अच्छी इंटरंशिप प्लेस्मेंट चाहिए प्रोजेक्ट मैटर करता है ना सीवी में प्रोजेक्ट का सेक्शन होना चाहिए उस सेक्शन को छोड़ी देते हैं गई लोग तो तो बहुत ही ज़्यदा होति अगर आपको अग्वक्त को तो अगर ओप की बहुत रखो ऐकर और तो यह आसा प्रोजेक्ट में आढब करना यह कुँछ गलत और उसमें इसा इंट कुछ इसा कुछ भी ढउट हो precision being नए नए प्रोजेक्ट्स के आइडियाज मिलेंगे और यह सब होगा हमारे एजुकेटर हमारे एजुकेटर यह काम करेंगे बायर एजुकेटर एक्सपीडियेंस्ट तो यह सब उसी में है फ्राइडे नाइट 10 पीम ताइम भी पता है तो यह है और फिर हम आगे बढ़ते हैं तो बड़ी ऑपरचिनिटी है मिसमत करना फाइडे की चीज़ है आज आओ आगे तो कोडशेफ अपरिंटिस तो मान लो कोडशेफ में आप पाटिसपेट करते हो कॉंटेस्ट में और आपको रेटिंग इंप्रूफ करनी है ठीक है प्रोफाइल में सितारे बढ़ाने है स्टार्स बढ़ाने है तो यहाँ पर आपको बहुत फायदा होने वाला है क्या होने वाला है अब स्टार बढ़ाने है प्रैक्टिस भी करते हो गया अगर कॉंटेस्ट देते हो नहीं करते तो चालू कर दो प्रैक्टिस नुर्ड ese है तो एक गाइड़न्स किति छीर कー मिने को अृप ने के कोई बड़ा स्टार वाला कोई बता डे मदलब 6 स्टार 31 ज्री स्टार वाला क्योंकि 8 में आपका भी गोल वगल भी रहता है दो हमार वह को हुँछना है तो वह गयाड कर दे वही प्रैक्टिस भी जो आपप्ञार्वां करते हो, तो आपकी प्रोब्लम उठाएंगे और लाइत को आपको आपको और प्राक्टिस ने समझ में आ रहा था इडिटोर्यर लेख्ने के बाद भी समझ नहीं आ रहा था उसकी thought process और सब कुछ मिलेगा live कि वो कैसे solve करते हैं तो बहुत फाइदे की चीज़ है every Saturday afternoon 2 p.m. इसका भी time date सब fix है एकदम उसी में included है 899 में तो यह तो बहुत ही बढ़ी होने वाला है तो इसमें भी आप participate कर सकते हो चीक है? तो बहुत मज़े आने वाले हैं अप्रोच आपकी बढ़िया होनी चाहिए ठीक है? चलो फिर CodeShop Apprentice है सब कुछ उसी में है अनकैडमी वाले करियर इदे डिवलपर सब्सक्रिप्शन में तो लेना हो तो आप ज़रू ट्राय करना और फीडबाइक भी देना कैसरा एक साल का है, बहुत टाइम आराम से देखना बहुत सारे लाइव शोद है बाकि आप टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो हमारे Easy Code Underscore Run Academy इस पे मैं लिंक्स जो भी discussion, problem links, solution links अब डाल देता हूँ अगर किसी को चाहिए होता है तो तो चीक है तो आज क्या करेंगे भई, addcoder discuss करेंगे, ठीक है कोई doubt आया है क्या कोई doubt नहीं है, चलो बढ़िया बात है तो addcoder beginner contest 219 करने वाले हैं हम आज ABCD, D में मैंने क्या लिखा है must do, अगर आपको basics clear करने हैं और आप चाहते हो कि आप interview problems को, coding round के problems को solve कर पाओ, तो D तो एक must do problem है, मेरे experience case आप से क्यूं है क्यूंकि जो problems आप से पूछी जाती है, interviews में तो शायद ये नहीं पूछेंगे, पूछ भी सकते हैं और अगर coding round में problem आती है तो ये अनिलाएक problem है, समझे रहों क्योंकि napsack आप से direct नहीं पूछा जाएगा napsack का idea यूज करके नहीं problem बना दी जाएगी जो आप से पूछेंगे तो वैसी problem है, अगर आप dp में napsack आपने कुछ ना कुछ करा होगा तो आप इसमें जरूर कुछ ना कुछ दिमाग लगा पाए नहीं लगाया तो मैं बताऊँगा इंतजार करो इंतजार हाना तो मज़े आने वाले हैं a b problem तो बहुत असान थी c or d थोड़ी ठीक problem है आपके लिए तो देख सकते हुआ अगर आपने नहीं करी तो and वागी e मैं ट्राइए अगर कोई e के लिए तो a b c d करेंगे आज तो बहुत सारे रॉंग आंसर आरहे थे तो मैं उसी में जादा टाइम इंवेस्ट कर गया अपना तो sorry for that अगर कोई e के लिए आया था तो a b c d करेंगे आज let's start कोई comment कोई अभी तक नहीं है बहुत बढ़ी आवज शमीम एहमद yes couldn't solve c and d क्या बात है आपके लिए हो रहा है आज लाइव आपके लिए ही है सिर्फ क्योंकि अगर आप कहते कि couldn't solve e & f तो मश्किल हो जाती थोड़ी लेकिन अभी अपना c & d ही डिसकस करेंगे तो मज़े आने वाले तो addcoder addcoder दिख रहा है गया addcoder addcoder 219219 दिख रहा है ना बढ़िया तो इसके टास्क पे जाते हैं जरा और थोड़ा जूम भी कर लेते हैं तो यह सारे टास्क है आज के है ना तो यह वाले डिसकस करेंगे तो start किसे कर रहा है फड़ा फड़ा बताओ फिर करते है start ठीक मयंक यार पहले C देखते हैं फिर D देख लेंगे क्योंकि C से थोड़ा वार्म अप जाएगा यह एकदम से D आगया कभी दिमाग कर रहा है क्योंकि इसमें DP है थोड़ा और यह और भी तो देखी लेंगे तो C से start करते है C खोल लो भई है ना C को zoom भी कर लेते हैं थोड़ा पूरा दिख रहा है ना गायब नी होना चाहिए चलो ऐसे खोल लो देख लेंगे तो neolexigographic ordering यह है problem neolexigographic ordering ठीक है okay sir no worries अब रो अब रोस्ट्रीम खदमने के बाद यह त्राइक करोगे oh yes oh yes बिल्कुल करेंगे बाई यह तो ट्राइक करना ही है हमारा दिल उस पर ही है अभी और अभी तक है मिरको लगा गायब होगई क्योंकि आपको तो E चाहिए था चलो बढ़िया बढ़िया बाद हम आते हैं the new alphabetical order is represented by a string X तो भी उसने नया alphabetical order string X से represent कर दिया which is a permutation of AB to Z normal एकदम बात एकदम तो कोई दिक्कत ही नहीं है जो standard alphabetical order वो A to Z होता है लेकिन जो इसका है वो गड़बड है तो इसका permutation ही तो होगा कुछ ठीक है permutation होगा the i-th character of X would be the i-th kingdom sorry, i-th smallest English lowercase letter in the new order क्या लिखा है एक बार में एक साथी रिखा देता हूं क्यान हो यह यह देखो थोड़़ से और ठीक है तो यह एड़ा है, the new alphabetical order is represented by a string X तो नया order X is represented हो रहा है, वो a, b to z, 26 character का एक permutation होगा and the i-th character of X would be the i-th smallest English lowercase letter in the new order तो example देखते हैं, पर पुरा question पढ़लें, the kingdom has n citizen, n citizen has kingdom में alphabetical order भी change कर दिया है, whose names are this, तो यह original name है उनके, जब order standard था, a to z and where SI is, ठीक है, तो N names दिये हैं, string दिये हैं मतलब and sort these names lexicographically according to the alphabetical order decided by Takahashi तो वो कह रहा है, कि sort हम इसे कर सकते थे, यह original नाम है, इसको हम sort कर सकते थे, लेकिन अभी sort करना है ताकahashi के जो order है उसके हिसाब से, ठीक है, तो lexicographical order इसे को नहीं पता हो, वहां से पढ़ सकता है, यहां से, ठीक है, मैं बता देता हूं क्या है एक छोटा सा, यह बहुत basic चीज है, आपको पता होनी चाहिए, ठीक है, यह बहुत ही basic चीज है, इसको आपको मैंने आपको लेक्सिघोग्राफिकल ली, सौर्ट करना है, और कोई भी दो स्ट्रिंग इक्वल नहीं होगी, ठीक है, यह सब कंडिशन ना बात में ध्यान आती है, जह हम कोड लिख रहे होते हैं, यह हम कुछ कॉर्णर केसी देज केसी सॉल्व कर रहे होते हैं, तो यह वाली इक्वल हो जाता, तो गडबड़ जाती, तो कॉशन में पहली अनिक्वल गिवन है, तो कंस्ट्रेंट ध्यान से देखा करो, ठीक है, अभी काम आएगा, दिखाऊंगा में कहां पर क्या आएगा, तो इन्पुट इस गिवन फ्रम स्टैंडर्ड इन्पुट क्या है भई, ए ठीक है, तो स्ट्रीम सही चल रही है, तो स्ट्रीम सही चल रही है, तो स्ट्रीम में तो में भी सी डिसक्स करेंगे, बाद में मैं खुछ से प्रेक्टिस करने के लिए देखूंगा यही ज़रूर, तो जब देखूंगा तो आप देख सकते हैं मेरा सल्यूशन, तो ठीक है, फिर problem clear है न, x जो है हमारा नया order है और n names है, उन names को हमें sort करना है on the basis of this नया order तो problem क्या है, देखो यहाँ पर, इसका example लेकर समझेंगे, ठीक है, तो वापस आओ जरा, sketchbook में आओ जरा sketchbook में आजाओ, and sketchbook का है, sketchbook, एक minute one note sketchbook, ठीक है, बढ़िया एक्दम दिख रही है, कोई दिक्कत नहीं है है न, add coder discuss करेंगे अभी, एक्दम बज़े आएंगे, तो चलो, problem देखते हैं, क्या है, और solve कैसे करना है, वो भी देखेंगे फिर तो, आजाओ, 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 at coder 219 का, यह है problem C, ठीक है, नाम क्या था? नियो लेक्सिकोग्राफिक ओर्डरिंग, तो नियो लेक्स ओर्डरिंग, ठीक है, तो problem यह है, कि हमें एक string given है, 26 length होगा चायद है, ना, 26 length की एक string होगी, ओर्डरिंग होगा, कुछ, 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 permutation है क्योंकि, तो जैसे standard जो होता है, तो मैंना एक example लेता हूँ, उसके example तो लेकर समझाता हूँ, हो क्या रहा है, तो इसको delete कर दो पहले, example लेकर समझते हैं, फिर देखते हैं, क्या हो रहा है, pen, तो मान लो, names दिये होंगे, हमें n names दिये होंगे, ठीक है, उनको में sort करने लेक्सिकोग्राफिकल order में, based upon that new ordering, ठीक है, जो भी नया order है, alphabets का, तो मान लो, a, b, x और एक नाम है, और b, z, z ये एक नाम है, ये दो नाम हमें दिये होंगे, अब इसको sort करना है, ठीक है, sort करके जो भी final order आएगा, या तो या आएगा, या तो उल्टे वाला आएगा, क्योंकि दो ये element है, तो इसको sort करना है मेरेको नए order के हिसाब से, तो मैंने कहा, normally क्या होता, normally ये होता है, lexicographical order ये होता है, ऐसे करके z तक जाता है, ठीक है, कोई रिक्करत नहीं, normal order ये होता है, अभी क्या order है, तो मान लो, अभी जो x string है, वो ऐसी कुछ गिवन है, b, c, d, a, f, g, h, z, q, v, u, ऐसे करके, सारे characters cover हो जाएंगे इसमें, तो ये एक permutation है, ठीक है, ये क्या है, ये एक permutation है, permutation of a to z, a to z जो string आरी, एक बर में चेक कर लेता हूं, screen में दर दर तो नहीं हो रहा कुछ, ठीक है, एक मिनिट बस, right side में थोड़ा जा रहा है, ठीक है, ठीक है, left करते हैं, थोड़ा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, ठीक है, तो ये permutation है, a to z का ये जो x string है, तो जो नया order होगा, वो होगा, ये x string से decide होगा, नया order, तो नया order होगा, b less than c, less than d, less than a, less than f, ऐसे करके, नया order decide होगा, initial order क्या था, ये था, कि भई, a सबसे पहले आता है, फिर b आता है, फिर c, फिर d, फिर e, ऐसे करके आगे बढ़ते हैं, मतलब अब a जो है, वो b बन गया, अब b जो है, वो c बन गया, अब c जो है, वो d बन गया, ऐसे करके, नया order आ गया, इस बात को समझ रहे हो, तो दो नेम थे हमारे पास, इनको lexiographically sort करना था, तो मैंने का, भी दोनों नेम क्या हैं, लिखो ज़रा, a, b, x, और b, z, z, ठीक है, तो lexiographically order क्या होता है, कि dictionary में, जो word पहले आएगा, उसको हम पहले लिखेंगे, और जो word बाद में आएगा, उसे बाद में लिखेंगे, डिक्सिनरी समझते हो ना, Rictionary में A पहले आता है, फिर B आता है, फिर C आता है, ऐसे तो मान लो आप बोलोगे यह तो एक length का है, अगर तीन-चार length का हो तो मान लो यह A, B, Z है और यह A, B, C है, दो वर्ड होगे, अब इनको compare करना है तो हम compare करने के लिए क्या करते हैं, compare character by character ठीक है, left to right जाते हैं, और character by character comparison करते हैं जैसे difference आता है, किसी भी character में हम वही पर compare कर लेते हैं तो A को A से करोगे, C में B को B से करोगे, C में Z को C से करोगे हम कहेंगे, C तो less than Z होता है, तो यह वाला पहले आना चाहिए, तो A, B, C पहले आएगा A, B, Z से, यह standard order में, ठीक है, लेकिन अगर मैं यह X वाला order follow करूँ जो मेरा टाकाहशी है, जो भी यह problem में कह रहा है, कि यह तो standard order है लेकिन अभी क्या हो जाएगा, order यह हो जाएगा, alphabets का, ठीक है, order यह हो जाएगा, alphabets का B, C, D, A, मतलब अब B सबसे चोटा है, फिर उसके बाद C है, फिर D है, फिर A है, ऐसे 26 character होंगे तो अभी इसमें क्या हो जाएगा, order, यह तो standard वाला था, ठीक है, यह वाला था, using original order, standard order, ठीक है, order of A to Z ठीक है, यह original order यूज करके था, लेकिन अगर मैं यह वाला order यूज करूँ, यह वाला, जिसमें B जो है, पहले आ रहा है, ठीक है, या फिर C जो है, पहले आ रहा है, अच्छा, इसमें तो C, Z पहले ही आ रहा है, तो यह आँ पर सेम रहने वाला है, क्योंकि A, जैसी different आएग फिर हम compare करते हैं, यह भी same है, यह अलग थे, लेकिन अभी वाले order में भी C पहले आ रहा है, Z से, तो अभी भी यही रहेगा order, लेकिन अगर मैं इन दोनों string को compare करूँ, A, B, X और B, Z, Z को, A, B, X, और B, Z, Z को, तो initially यह order रहेगा, लेकिन अगर मैं X string को देखूँ, तो X string मे B जो है, वो पहले आ रहा है, A से, तो यहनकी B छोटा है A से, तो मैं कहूंगा क्या, मैं कहूंगा इसका B जो है, भी छोटा हो गया है, ठीक है, तो अभी order क्या हो जाएगा, character by character compare करोगे, तो पहले A और B को compare करोगे, तो मैं कहूंगा B is less than A, नए order के हिसाब से, तो मैंने का यह वाला lexicographically smaller हो जाएगा A, B, X से, ठीक है, तो lexicographically का यही मतलब है, lexicographically मतलब, dictionary का order, यह ध्यान में रखा करो बस, dictionary का order, order, ठीक है, तो यह वाला normal हो गया अपना, standard A to Z अगर use करें, लेकिन नए X string के हिसाब से, अगर हम देखें, तो B पहले आना चाहिए A से, तो हमने character by character compare करा, हमने का भई पहला character miss match हो गया, तो हमारा order यही decide कर देगा, तो भई क्या decide कर देगा, B is less than A, तो यह वाला string छोटा हो गया, यह वाला name छोटा हो गया, यह पहले आएगा A, B, X से बस, तो यह है problem, कुछ भी नहीं है इसमें, काफी असान problem है, अभी दिखात पर सुट करना है, तो हमने कहा अगर normal होता question, question यह नहीं कह रहा होता कि A to Z का order हमने change कर दीख, अगर यह question नहीं होता, normally हमें kunch n names given है, और हमें उने sort करना है, तो हम क्या करते है, कुछ नहीं करते है, प्حुछ सीधा sort यूश कर लेते है, अधर सीधा sort कर देते है, आग सीधा अब कुछ और भी हो सकता है वह कौन डिसाइड करेगा वह एक स्ट्रिंग डिसाइड करेगा तो मैंने क्या कर रहा वह में दिखाता हूं आपको वेट करो एक मिनिट मैं अपना कोड निकाल लो फिर दिखाता हूं तो कोई डाउट है इसमें तो बताओ जब तक मैं कोड निकाल रहा हूं तो कौन सा प्रॉब्लम था है एक सी था ना अबी सी कॉप्पी तो प्रॉब्लम सी आ चुकी है तो कोड एडिटर पे आ जो ये लो भई आगे ये कर दिया हमने पेस्ट ठीक है अब देखो क्या करा हूँ है ये देखते हैं तो दिख रहा है ना सबको कोड एकदम बढ़िया कोई डाउट हो तो बोल दे ना प्रॉब्लम सी देख रहे हैं भी एकदम बढ़िया प्रॉब्लम है अगर आपको समझना है कमपरेटर का यूज तो इस प्रॉब्लम से आप समझ सकते हो और सॉर्टिंग में बढ़िया हो सकते हो कोई डाउट नहीं है मेरे साथ से चलो तो कुछ नहीं करा हुआ हमेशा की तरह मैंने इसको इग्नोर करो अगर इग्नोर करना है तो एक टेस्ट केस आता है अट कोडर में तो मल्टिपल के लिए मैं वाइल लूप लगा के रखता हूँ कर लेते हैं जब भी मल्टिपल आता है तो एक टेस्ट केस के लिए सॉल फंक्चन एक ही बार कॉल होगा कोई दिक्कत नहीं है सौल फंक्चन में उस पर आजो तो सौल फंक्चन किया है ट्रिंग X इनपुट है यह है क्या है यह निव ओर आल्फाबिट्स थी कह है नू ओर रहे इनिशल ओर क्या था ए पहले फिर B फिर C फिर D इनिशल दिक्शनरी का ओडर क्या था A to B to C to D to Z ऐसे था, ऐसे था, अभी नया order आचुका है, नया order X बता रहा है तो मैंने उसको input ले लिया, ठीक है, फिर मैंने क्या गरा मैंने कहा Assign character to its corresponding corresponding position in the new order तो यह दिख रहा है गया आपको Let me see, let me see दिख रहा है कि सब कुछ नहीं, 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 नहीं दिख रहा Just a minute position in के बाद नहीं दिख रहा ना ठीक है, अब तो यह करा मैंने ठीक है, समझना बात को क्या हो रहा है Assign character to its corresponding position in the new order तो इस क्या कह रहा हूँ मैं यहाँ पर देखो जरा तो जो initial order था, वो था A, B, C, D ऐसे करते होए, last में आता था Z तो इसका अगर मैं position लिखना चाहूँ, तो 0 बेस में लिखते है तो 0 आता है, फिर 1, फिर 2, फिर 3, फिर 4, ऐसे करके आ रहा है Last वाले का क्या होता, 25 ठीक है, 0 to 25, 26 character कोई दिकत नहीं वैसे ही मैं क्या कर रहा हूँ अब जो नया order है, उसको मैं उसकी position assign कर रहा हूँ क्योंकि जो नया order है ठीक है, नया order जो भी है मानलो, x0 आएगा पहले फिर x1 आएगा फिर x2 आएगा ऐसे करके आगे बढ़ रहे होंगे, तो इनकी position क्या होगी जो भी x0 होगा, उसकी position होगी नया order में 0 फिर x1 होगा, उसकी position होगी 1 मैंने का, फिर होगा 2 फिर होगा 3, ठीक है तो ऐसे आएगा होगा, मतलब क्या कि x0 की position होगी 0, नया order में नया dictionary की order में x1 की position होगी 1, x2 की होगी 2 तो यहाँ पर मैं एक्यू कर रहा हूँ उसको मैं बताऊँगा, क्योंकि मेरे को किसी भी कभी भी दो character को compare करना होगा तो मैं कैसे करूँगा तो मैं इस number से कर लोगा कि जिसका number छोटा होगा, वो पहले आ रहा है तो बस मैंने यहाँ पर यही करा ठीक है मैंने x string में iterate करा और मैंने उस character का position नए order में जो भी है वो store कर लिया, ठीक है clear है विल्कुल character का character का जो भी नए order में position है यह वाली position मैंने store कर लिया एक map में map मैंने एक लिया हुआ है यहाँ पर अगर आप देख पा रहे हो character, int का तो character के लिए integer store कर लिया है mp में अभी ध्यान मत दो जो मैं कह रहा हूँ वो देखो बस यह करा यह मैंने बाद में code करा था पहले मैंने नीचे का code करा है फिर बाद का करा है लेकिन समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ अभी के लिए बाद में आऊँगा तो input लिया x नए order और उसकी mapping कर ली positions के साथ फिर आओ n names को input करते है n input करा फिर string एक vector लिया string का उसमें string input कर ली और normally अपन जैसे sort करते वैसे कर दिया और final order प्रिंट कर दिया कोई doubt हो तो बोलो कोई doubt हो तो बोलो please explain d d करेंगे ना इसके बाद d करेंगे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है तो c समझ रहे हो ना क्या हो रहा है c समझना ध्यान से string x input करी उस order को मैंने save कर लिया कि कौन सा character पहले आएगा कौन सा character बाद में आएगा वो ये वाला number decide कर देगा ठीक है कभी भी दो character को compare करना है उसका map में जो भी number है वो देख लो जिसका number छोटा वो पहले आ रहा होगा ठीक है n input करा n names है वेक्टर में डाला n string को और normally sort कर दिया तो अगर आपको मैंने क्या कहा था कि अगर ये order का पंगा नहीं होता तो आप क्या करते names को input करते और string को sort कर देते without any comparator और आपका काम हो जाता जो भी final order आता वो आपका answer था लेकिन अभी क्या है और चेंज हो चुका है तो इसलिए हमको comparator use करना पड़ रहा है और comparator के बारे में knowledge नहीं है तो वीडियो जरूर देखना detail में बताया था मैंने inbuilt sort plus comparator plus ऐसे करके title है उसका dsa की एक playlist है google search कर लेना sorry youtube search कर लेना मिल जाएगा नहीं तो जाके भी देख सकते हो playlist में dsa using c++ नाम है उस playlist का ठीक है अब एक मलिक इस सेम अप्रोच ये बढ़िया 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 तो बस comparator का क्या करना था वो मैं बता रहा हूँ वो important था पहले तो आप ये सोच पाते है कि comparator यूज करके कर सकते हो और दूसरा comparator में क्या करना था तो अब comparator क्यों यूज करना है वो तो समझ लिया ना नॉर्मल कोशन अमने देखा क्या था सौर्ट हो क्यों हो जाता लेकिन यहाँ पर अभी order का पंगा है तो मैंने comparator को यूज कर लिया तो अगर आपने अभी तक नहीं कर रहा किसी problem में use तो यह वाली में कर लेना experience हो जाएगा अगली बार आएगी तो वो कर दोगे तो इस order का use करेंगे देखो अब comparator से कैसे तो comparator देखो यहाँ पर तो मैंने का यह comparator है तो दो string को यह compare करेगा क्यों? क्योंकि हमारा vector जो था वो string का vector था तो इस comparator में कभी भी किसी भी point of time में दो string जाएगी और वो compare होगी और उसके हिसाब से हमारा sorting perform होगा तो पहली string का size ले लिया s1.size दूसरी string का size ले लिया s2.size फिर मैंने minimum of l1, l2 तक iterate करा क्योंकि मान लो s1 जो है a s2 है abc तो a की character है minimum तो a को पहले से कर पाओगे compare एक string है a, दूसरी है abc तो a को पहले abc के a से कर पाओगे na a के बाद तो कुछ है ही नी तो इसलिए मैंने आपर minimum लिया है क्योंकि जिसके minimum character होंगे तो उतना ही हमें trade कर पाएंगे तो कर लिया अगर समझ रहे हो अगर यह दोनों character different है ठीक है s1 का i और s2 का i different है तो इनका order भी different होगा तो मैंने चेक करा क्या s1 i का order s2 i के order से पहले आ रहा है order में s1 i पहले आ रहा है क्या नए order में s1 i पहले आ रहा है क्या उसके लिए मैंने उसका number निकाला और चेक कर लिया s2 i के number से मैंने का अगर यह छोटा है तो पहले आ रहा है तो अगर s1 पहले आता है s2 के तो यह function true return करना चाहिए तो मैंने true return कर दिया बोलोगे कैसे कैसे वाला जवाब अपको dsa वाली playlist की वीडियो में मिल जाएगा देख लेना अभी के लिए इतना ही तो order compare करा फिर s1 i अगर greater हो रहा है मतलब final order में s1 i बाद में आ रहा है s2 i के तो मैंने false return करा मतलब s1 बाद में आएगा s2 के ठीक है यह कर लिया उसके बाद अगर यहाँ पर मेरे को एक भी character different नहीं मिला आएथ character मेरे को different मिला ही नहीं तो मैंने उसकी length चेक कर ली ठीक है जैसे एक case बताता हूं एक string a है एक string a भी है तो minimum of l1 l2 क्या होगा इसको compare करेगा a a को तो यह वाला कोई भी नहीं क्योंकि दोनों character same है उसके बाद हम loop से बाहर आ जाएंगे तो lexicographical order क्या होता है कि अगर prefix same है लेकिन एक string में जादा character है तो छोटे वाला जो है पहले आएगा ठीक है a always less than a b होगा इस case में a less than a b ठीक है if a less than b ठीक है तो मैंने अबर चेक कर ले जिसकी length कम है अगर l1 की कम है मतलब string 1 पहले आनी चाहिए तो मैंने true return कर दिया otherwise false कर दिया तो main name अपना क्या था यहाँ पे कि string 1 अगर पहले आएगा तो comparator true return करेगा otherwise false ठीक है तो बस comparator समझ में आना ची उसके बाद तो हो जाएगा यह map में character की mapping कर लो map में character की mapping कर लो कौन सा character पहले आएगा कौन सा बाद में आएगा उसके बाद आप यहाँ पर check कर लो कोई भी पहला character जैसी different आया वहीं से lexicographical order पता देज जाएगा अगर एक भी same equal sorry unequal नहीं आ रहा तो सारे same है एक point तक उसके बाद चेक कर लो यह वाला तो आपको question में given है given that given क्या है s1 is not equal to s2 कभी भी s1 s2 के equal नहीं होगा यह given है problem में मतलब जित्ती भी names given है कोई भी equal नहीं होगा तो यह less than है l1 less than l2 है तो else वाला case क्या होगा l1 greater than l2 ठीक है कभी भी equality वाला case handle ही नहीं करना पड़ेगा क्योंकि problem में given है ठीक है तो comparator बनाओ और answer पाओ कोई दिक्कत है इसमें तो बताओ सेम अप्रोच है भाई आपकी बहुत बढ़ी है अविक तो आपको आप देख रहे हो बढ़ी बात है मसलब ABCD कर लिया फिर भी देख रहे हो मस्त है मस्त है कभू खोष प्लीज एक्स्प्रीम टी ठीक है तो और कोई कोई डाउट हो तो बोलो इसको इग्णोर करना है रेड रेड में ये पावल हो गया है मेरा VS Code सारी VS Code नहीं VS Code का वो क्या कहते हैं अगर नॉर्मल ओडर होता तो यही करते है बस यहाँ पर difference क्या है comparator का क्योंकि order change हो गया है order change हो गया है तो मैंने order को save कर लिया और comparator को use कर लिया अब आप बोलोगे भाई यार यह तो n login होता था sort लेकिन comparator उसका o 1 होता था big o 1 constant time वाला लेकिन यहाँ पर तो दिक्कत हो जाएगी क्योंकि यहाँ पर आप comparator में length में iterate कर रहे हो तो मैंने बोला भाई length कितनी है length कितनी है प्राबलम में string की जाके देखो 10 length है समझ रहे हो maximum जो length है न किसी भी नाम की वो 10 है तो 10 length में iterate करना तो constant time की बराबर है n login में 10 multiply कर दो क्या ही फरक पड़ गया देख लो आप एक बर constraint जाके कोई दिक्कत नहीं है तो wait out हो तो बोलो अना बढ़िया problem है लेकिन आसान भी है अगर आपको concepts clear है क्या comparator करता है तो comparator के problem ना बहुत कम मिलते हैं तो जब भी आया ना उसको कर लिया गरो solve मतलब live एक दम contest में कर लिया करो क्योंकि बहुत कम मिलते हैं easy concept है लेकिन बहुत बार होता है कि आता ही नहीं है तो होता ही नहीं है तो इस बार कर लो आगे आएगा तो हो जाएगा पक्की बात तो कोई doubt हो तो गोलो वरना D पे आगे बढ़ते हैं प्रॉब्लम डी डीपी डाइनमिक प्रोग्रामिंग से हुई है वो solve मस्त प्रॉब्लमिंग तम नैपसेक वाली तो उसको भी देखेंगे तम पड़ा फट नैपसेक तो नहीं बताऊंगा मैं नैपसेक को बचा के रखूंगा आगे के लिए कभी और बात करेंगे नैपसेक की नहीं तो उटेके किसी को कोई तो बोलो छुप क्यों रहे हो बे शमीम अशीश बोल नहीं रहे हैं क्या बात कर रहे हैं आप मयंक कोई तो बोलो बे अविक आगे बढ़ता हूँ फिर मैं अस्यूम करता हूँ कि किसी को डाउट नहीं है ठीक है किसी को डाउट हो तो बोल दो कमपरेटर कमपरेटर कोड चाहिए कोड मिल जाएगा मेरे सब्मिशन से उठा लो या तो टेलिग्राम पर डाल दूँगा बता दे ना कमेंट्स में चीक है आगे बढ़ रहे हैं फिर कोई डाउट हो तो बोल दे ना लेट मी आप में बोफ प्रवड कौन से पे जा रहे हैं अब डी पे जा रहे हैं प्रॉबलम डी पे जा रहे हैं डी पे यह खुल गई डी प्रॉबलम और आपको भी श्क्रीन शेर कर देते हैं अबिंदे वाली कुल बढ़ी है बढ़ी है यही कमेंट तो चाहिए होता है यार मज़े आ जाते हैं देखके चलो फिर प्रॉब्लम डी पे आते है तो एक बार में आपको आट कोडर की स्क्रीन दिखाता हूं तो जैसे आपको एक्जामपल दिख रहा होगा इस प्रॉब्लम सी कही है तो इसमें इसको सॉट करना था इस वाले ओर्डर को यूज करके तो यहां पर दिखो फर्स करेक्टर A और C है यहां परció order A और C है मतलब A पहले ही आ रहा है C के तो ABX तो पहले ही आने वाला है C A के Final में भी आप देख सकते हो लेकिन B और A में compare करो तो यहाँ पर B पहले आ रहा है A से यानि कि यहाँ पर B वाले पहले हो जाएंगे इन दोनों से तो B वाले पहले हो गए फिर A फिर C वाला समझ रहे हो ना Normal sort में वास comparator का change था बागी कुछ भी नहीं था तो आज ओ प्रॉब्लम D पे Strange Lunch Box ठीक है प्रॉब्लम का नाम है Strange Lunch Box लाइक कर दो वीडियो को C समझ में आया हो तो and share जरूर कर दे न अभी कोई किसी को डाउट हो तो पूछ लेगा तो clear भी हो जाता है वरना बाद में कमेंट करते हो फिर मैं इसका reply करता हूँ फिर आप फिर से कमेंट करते हो मैं फिर से reply करता हूँ फिर आप यादो कमेंट करना छोड़ दोगे या मैं छोड़ दूँगा तो इससे वड़ी आएगी अभी देख लो और अभी पूछ लो आना तो problem D पढ़ लो एक बार पानी भी लेता हूँ देखो जादू जादू देख रहे हो जादू देख रहे हो बोतल नहीं दिख रही आपको ऐसे जादू तो हम रोज करते हैं वेड़ा समझे रहे बात को चलो तो problem statement के है भाई strange lunchbox की की a shop sell n kind of lunchbox one for each kind तो दियान से बढ़ा करो देखो statement को n kind of lunchbox एक दुकान बेचती है and one for each kind समझ रहे हैं मतलब सारे n के n एक तरह के हैं मतलब different तरह के हैं मतलब कोई भी एक kind का lunchbox repeat नहीं होगा सारे अलग होंगे एक कम तो for each I one to one the Ith kind of lunchbox contains AI ताका जो भी है मतलब देख लेना octopus balls and BI fish shaped cakes इसे इग्नोर करों इतना याद रख लेंगे तो तो भाई माउंट आवरिस चड़ जाएंगे तो ताका हजी वांस तो एक्स और मोर ताको यह जो भी हैं determine whether it is possible to buy some number of lunchbox तो यहां पर question क्या है कि कुछ मदलब कुछ भी कहलो इसे कुछ इस तरह के एक lunchbox में कुछ first type के first type का product है second type का product है एक lunchbox में अब जो टाका हजी को चाहिए वो first type का product at least x चाहिए second type का product at least y चाहिए तो उसको क्या बताना है हमें क्या बताना है determine whether it is possible to buy some number of lunchbox तो n lunchbox थे और इसमें से कुछ lunchbox हम select कर पाएं खरीद पाएं जिससे है कि जो total first type हो जाए वो x से greater than equal to हो जाए total second type y के greater than equal to हो जाए तो अगर हम कर पा रहे हैं तो print करवाना है कि कितने minimum lunchbox भाए करें तो हो जाएगा ठीक है तो यह देखो यहां पर लिखा हूँ अभी है if it is possible अगर हम possible कर पा रहे हैं at least x और at least y तो find the minimum number of lunchbox find the minimum number of lunchbox ठीक है minimize करना है otherwise minus 1 print करना है या आप आउटपुट में देख सकते हो if takashi cannot get at least y and at least इतना तो print minus 1 ठीक है otherwise print the minimum number of lunchbox that he must buy to get them ठीक है तो बस यही है problem एकदम समझ में आनी चाहिए आपको binary water ठीक है binary water है भाई बिल्कुल ठीक है जी तो problem समझ में आ गई न कि भाई n kind of lunchbox है one to n ऐसे और दोनोगा AIBI given होगा कि उसमें first type का कितना product है second type का कितना है अब टाका आशी को total in total जितने भी वो lunchbox select करेगी उसमें in total at least x और at least y चाहिए first or second respectively ठीक है तो उसको बताना है minimum कितना हम select करें minimize करना है समझ रहे हो तो याद रखना हमेशे एक general सा concept समझ रहे हो क्या कि भाई जो minimize maximize करने वाली problem होती या तो होती है greedy या तो होती है DP समझ रहे हो बहुत basic एक line है आपको धिहान में रखनी चाहिए कभी भी एकदम से minimize maximize आया है तो आप ये वाली चीज दिमाग में नहीं होती एकदम से approach में जाते हो हाँ ये गर देंगे ऐसा हो जाएगा लेकिन ऐसा नहीं है बटा ठीक है तो यहाँ पर greedy है DP का मेरे को option मिला तो मैं आया constraint पर मैंने का जड़ा constraint देखते हैं भाई constraint आया 300 मैंने का 300 इतना कम 10 की पावर 5 भी तो दे सकते थे वेटा लेकिन आपने नहीं दिया क्योंकि हम greedy लगाएंगे तो एक basic solution priority क्यों का आता है n log n में solve करने वाला मैंने का यहाँ 10 की पावर 5 क्यों नहीं है यहाँ से थोड़ा से शक होगा DP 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 समझे रहे हो फिर मैंने का भाई XY भी 300 है क्या बात है और AIBI भी 300 यह तो मज़े की बात हो गई है यहाँ तो बिल्कुल DP दिख रही है तो देखते हैं भाई कैसे दिख रही है जितने भी आप सेलेट करोगे उनका सम अफ ओल AI शुड़ भी ग्रेटर देन इकोल टू एक्स जितने भी आप सेलेट करोगे उसके सम उफ BI इस ग्रेटर देन इकोल टू यह कंडिशन है अगर आप यह कर पा रहे हो तो बताओ कितने मिनिमम लंच बॉक्स को सलेक्ट करके आप यह कर सकते हो अगर आप यह करी नहीं पा रहे ग्रेटर द इकोल टू एक्स बनाई नहीं पा रहे AI का सम तो आपको माइनस बन प्रेंट करना है समझ रहे हो तो इसके लिए आंसर आया है तो मतलब इन 4 में से, sorry, इन 3 में से कोई 2 lunchbox select करके आप 5 और 6 से उपपर कर पा रहे हो 1st और 2nd को respectively इसमें आप करी नहीं पा रहे हो, तो माइनस 1 प्रिंट कर रहे हो, तीक है तो इसका देख लेते हैं क्या हो रहा है, ऐसी समझने के लिए बस question को और अच्छे से तो 5 और 6 बनाना था 1st और 2nd का, तो मैंने का 3 ये वाला lunchbox ले लो तो in total first 3 हो गया, second 4 हो गया, उसके बाद in total ये ले लो तो 3 और 2 कितना हो गया? 5, जितना चाहिए था अपने को, greater than equal to 5 चाहिए, equality hold कर रहे है 4 plus 3 कितना हो गया? 7, 7 is greater than equal to 6, तो हो गया, ये 2 select करो lunchbox, ये वाली condition satisfy तो इसके लिए answer हो गया, 2, 2 से कम में नहीं कर पाऊगे, वो आप देख सकते हो, individual select करो तो ये 5 है, इसमें 2, 3 और 2 है, तो 5 से उपर तो होई नहीं पाएगा, greater than equal to इस वाले में similarly आप देख सकते हो कि कोई भी, मतलब worst case में क्या करोगे, worst case में क्या करोगे सारे lunchbox select कर लो, minimize जाए कहीं और, मेरे को मतलब नहीं है minimize से मेरे को मतलब है कि भाई, मेरे ये कर पा रहा हो या नहीं, तो मैं क्या कहूँगा, सारे lunchbox select कर लो, सारे अगर सारे कर रहे हो, तो maximum possible first product का sum, second product का sum आएगा, तो 3 plus 2 plus 2 कित्ता हो गया, 3 plus 2 plus 2, 7 हो गया, 7 is less than 8, तो मेरे को 8 से greater than equal to चाहिए दा, तो मैं करी नहीं पाऊँगा, तो मैंने वैसी minus 1 कर दिया, तो minus 1 का case, जब भी भी ऐसा कोई problem हो ना, एक और चीज बताता हूँ, कि जिस उससे पहले आप सोचा करोगी, possible कब नहीं होगा, possible कब नहीं होगा, तो यहाँ पर अगर यह सोचते तो आपको पता चल जाता कि मेरे को lunch boxes minimize करने है, तो possibility चेक करने के लिए तो बहुत असान है, सारे select कर लो, सारे select करके अगर मैं इस condition को satisfy कर पा रहा हूँ, यनि कि possible तो है, अब minimize करने है, तो बस वो चीज़ ध्यान में रखके, और आगे बढ़ जाते तो हो जाता, ठीक है, तो यह सारी सीज़े code में मैं अच्छे से explain करूंगा ही, देखते जाओ, नूब कोडर भी आ चुके हैं हमारे, रवी नाम है जिनका, रवी नाम है न, नूब कोडर याद होगे, तो मैप कर लिया है, मैंने भी नूब कोडर को रवी से, ठीक है, तो क्या गर रहे थे भई, आहां, तो अब यह देख रहे थे हैं कि minimum maximize, minimize maximize की problem है, तो अपने को greedy or dp ल चिला के कह रहा है कि मैं dp, मैं dp, मैं dp है न, लेकिन फिर भी verify करना है, तो एक example ले लो जो greedy fail करतेगा, तो मैंने एक example आपको देता हूँ, हलका सा, छोटा सा, और फिर आते हैं, तो example जो हमारा वो है, देखो आप one node, देखो मेरा, sketchbook, ठीक है जी, sketchbook में हैं हम, तो यह problem लंच बॉक्स है, problem d, चीक है, तो यह लो भई, d problem है, strange lunch box, ठीक है, एक दम बढ़िया, तो इसमें मैंने कहा भई, greedy कैसे fail होगा, क्योंकि greedy क्या कह रहा है, कि भई, क्या कह रहा है greedy, एक minute रूखो, क्या कह रहा है greedy, greedy कह रहा है, अब यार, बार-बार x, क्यों ले रहे हो, ai, bi, बहुत सारे दिये हैं, मतलब lunch box, किसी भी एक lunch box, अगर li बोलू, तो उसमें ai, bi होता है, ai और bi, मेरे को जो x और y चाहिए, तो x should be less than equal to sum of ai, ठीक है, जो जो हम lunch box select करेंगे, उसका ai, और ऐसे ही, y should be less than equal to sum of bi, ये condition है, हमारी, तो जो भी हम lunch box select करेंगे, उसका sum of ai, उसका sum of bi, ये condition को satisfy करना चाहिए, तो इसको हमें minimize करना है, कि कितने कम से कम lunch box select करें, जिससे कि ये condition satisfy हो जाए, और हो भी पाए या नहीं हो पाए, तो मैंने गाए, एक example लेओ, अगर आपने समझा हो तो, तो for example जो है, वो दो का ही लूँगा, बहुत असान सा, 4, 1 ले लो, और 2, 2 ले लो, दो lunch box है अपने पास, L1 ये है, L2 ये है, ठीक है, सब को दिख रहा है ना, सब कुछ पढ़िया एक तो, L1 ये है, lunch box 1 ये है, lunch box 2 ये है, मैंने का, x और y जो है, वो दोनो 2 है, ठीक है, वो दोनो 2 है, तो मैंने का, अब मेरे को ऐसे lunch box select करने है, जिससे कि मेरा x less than equal to sum of ai हो जाए, और y less than equal to sum of bi हो जाए, तो मैंने का, अगर मैं ग्रीडी चलो, तो ग्रीडी में क्या करेंगे है, हम देखेंगे कि भई, maximum वाले को select करना है, तो मैंने, मानलो, A को देखा और A में ये वाला maximum वाला select कर लिया, 4, तो मैंने ये वाला lunch box select कर लिया, अलग अलग तो करनी सकते 4 और 1 को select, अगर L1 पूरा select होगा एक बार में, 4 और 1 एक साथ select होगे, तो मैंने का, ये वाला ले लिया, तो मेरा अभी sum of AI क्या हो गया, ये मेरा हो गया 4, और ये मेरा हो गया 1, क्योंकि 4 ने AI में contribute करा, 1 ने BI में contribute करा, लेकिन अभी ये वाला condition तो satisfy हो गया, क्योंकि X था 2, तो 4 इस greater than equal to 2, लेकिन Y 2 था और ये बनी है, तो 1 is not greater than equal to 2, तो मेरे को एक और select करना पड़ेगा अगला, तो ही मेरा जाके ये condition satisfy होगी, तो कितने lunchbox select करें, 2 करें, 2 answer है, लेकिन 2 answer नहीं answer, तो एक ही है, क्यों, क्योंकि आप ये वाला भी select करके answer ला सकते हैं सीधा, अगर आप L2 select कर लेते, तो आप आपका sum of AI क्या हो जाता, 2 क्योंकि एक ही select कर रहा है अभी तक, और BI sum of क्या हो जाता, 2, ये वाला 2 और ये वाला 2 ठीक है, और मेरा X भी 2 है, Y भी 2 है, मैंने का होगी condition satisfy, X is less than equal to AI का sum, and Y is less than equal to BI का sum, ठीक है, ये दो ही तो condition satisfy करनी थी, होगया काम, ठीक है, तो यहाँ पर box select करो, answer satisfy हो गया, और greedy लगा हो गया, तो ये वाला case आ सकता है, कि दोनों select करने पढ़ जाए, तो यहाँ पर आप confirm कर सकते थे, पर इसकी जरुरत नहीं थी, ठीक है, इसको prove करने की जरुरत नहीं है, क्योंकि constraint में दिख रहा है भई, दस की power 5 क्यों नहीं दिया, अगर इन का अगर को अगर के नहीं लग रहा था तो, समझ रहों, अरे याऔर, यहा, नूब नूब ने मिर को गर दिया है, sorry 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 आशी इसने पकड़ लिया है, नूब बॉट, नूब बॉट है रवी आरे, मैं भूल गया है, गलती से भूल गया, एक्तम ने दिमाग से उतर गया, नूब कोडर आपका गया नामे आप भी बताओ, तो दोनों मैप हो जाएंगे ना फिर गड़बड नी होगी, गलत मैप कर ल हो ना क्या हुआ, ग्रीडी डीपी में अपने को डाउट हुआ, हमने कहा कि भाई, भाई, डीपी लगेगा, कंस्टेंट भी कह रहे हैं, और प्रॉबलम में हमने कॉंट्रेडिक्ट भी कर दिया, एक सोलूशन, एक्जाम्पल लेके, ठीक है, इसका कोड दिखाता हूँ, ए मैक्सिमम वेल्यू रिटर्न करें, यह नहीं बता तो भूल जाओ, अगर यह समझ नहीं आए जो मने बोला तो, मेरी प्रॉबलम में आओ, मैं दिखाता हूँ, तो कोड में आओ, एकदम समझ में आएगा, डीपी लगेगी, क्या लगाना है, भाई, क्या स्टेट यूज करन तो हम 3D डीपी उस करेंगे, क्यों करेंगे, यह भी देखते हैं, I, J, K, जो बताएगा कि भाई, I number of elements, I number of elements, अगर हम I number of elements के लिए काम कर रहे हैं अभी, और क्या हम J, J यह मतलब यह, X जो है न, यह J है, क्या हम J, और K का configuration बना सकते हैं, बना सकते हैं, तो कितना minimum अपने को array का lunch box लगेंगे, ठीक है, तो यह X और Y जो है न, यह यहाँ पर map हो रहे हैं, इस से, X हो रहा है, sorry, J से, और Y हो रहा है, इधर से निकालते लिए लओ, K से, ठीक है, तो first I number of elements को अगर मैं देखूँ, तो क्या मैं यह sum of AI ला सकता हूँ, और क्या मैं यह sum of BI ला सकता हूँ, अगर ला सकता हूँ, तो मेरे को, कितने minimum लगेंगे, minimum lunch box, lunch box, ठीक है, बिलकुल एक दम द्यान दे समझना, क्या कह रहा हूँ, ठीक है, धरूब नाम है न, नूब कोडल धरूब है क्या, अच्छो धरूब, क्या आप discord पर भी हो, discord पर एक धरूब को मैं जानता हूँ, did you use memoization or tabular, तो मैंने tabular ही use करा है, memoization तो नहीं करा, क्योंकि देखो, मैंने आपको हमेशा पताया है, कि हम tabular memoization दोनों करा करो, जो आपको best लगे, उस समय वो use करो, तो मैंने यहाँ पर, यह perfect भी हो सकते हो किसी एक में लेकिन मेरा यह मानना है कि दोनों आने चाहिए, तो मेरे को यहाँ पर लगा किया रही तो बहुत असान प्रॉबलम है, tabular ही हो जाएगा, इतना मतलब कुछ सोचने का वो बननी रहा, क्योंकि हम memoization जादा मुश्किल वाली में use करते है, कि हाँ, ठीक है, recurrence दिख रहा है, ल चाहिए होंगे, select करने पड़ेंगे, खरीदने पड़ेंगे, जिससे की first i elements अगर हम देखें, सिर्फ first i elements को use करके, sum of ai j बना सकते हैं, और sum of bi k बना सकते हैं, ठीक है, मतलब यह equality hold करेगी यहाँ पर, यह less than equal to वाली, यह x और y है, ठीक है, तो यह j जो है वो x को map कर रहा है, ठीक है, तो कितने minimum lunchbox लगेंगे, इस state पर पहुंचने के लिए, तो वो चीज मेरा dpi restore करेगा, तो अभी मलिक कह रहे हैं, I used memoization, I am but not much active, हाँ मतलब आप ही होगे शायर, ठीक है, तो memoization कर रहा है तो आप tabular देखो, इसलिए मैं कह रहा था, आप देखो, क्या पता आपको तो code पे आते हैं वापस, where is my code, where is my code, d problem का code कहा है भाई, धान से देखना बिलकुल एकदम, like कर दो, वीडियो को अभी तक सब कुछ clear हो रहा हो, तो नहीं हो रहा हो, तो पूछ लो, clear कर देंगे, तो VS code खुल चुका है, and copy paste भी हो चुका है code, लेकिन मैंने आपको share नहीं कर करेंगे यह, okay, screen आचुकी है, कोई doubt हो तो बोलना, तो देखो कितना simple सा code है इसका, एक दम अभी समझ में आ जाएगा, क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है, देखते जाओ बस, okay, dp लगाई है, क्यों लगाई है मने बताया, अब state भी बता दी, क्या लगा रहे है, state क्या है, उस कमेंट आया है, बट x or y less than 0 पर runtime error आ गया था पहले, अच्छा, आँ यह चीज़े, memoization में इस चीज़े बहुत ध्यान में रखनी पड़ती है, base case, edge cases, कहीं गड़बना हो जाए, वहाँ तो क्योंकि होता नहीं है, recursive बनाया और अपन ने पेल दिया, तो iterative में जादा फील आ करना, तो problem में एक test case के लिए solve function call होगा हमेशा की तरह, देखते हैं क्या होगा, तो solve function में आ गए, तो पहले एक मेनिया पर global लिया हुआ है, 300 x 300 size का, क्योंकि 3 variable लगेंगे एक state में, क्यों लगेंगे, क्योंकि हमें पता है, हमें क्या पता है, कि भई मेरे को x और y पे खेलना x क्या है, x is, कि at least, जितने भी lunchbox में select करूं, उसके first product का sum, दो product है हर lunchbox में, a और b, ठीक है, तो first वाले product का sum, जितने भी मैंने select करें lunchbox, वो sum greater than equal to होना चाहिए, इस वाले के, x के, जो x हमें given है, और y के होना चाहिए, दूसरे वाले, तो मैंने का, ये दो तो आएंगे, और फिर कितने number of elements है, उसका भी एक state आएगा, variable आएगा, sorry, तो कितने number of elements में उने काम करा और कहां तक मैं पहुँच पाया, वो चीज़ स्टोर करेगा मेरा dp, तो अगर napsack नहीं करा ना, तो napsack जाके करो अभी, dp का napsack problem, basic एकदम, उसी का basic concept इनो उने use करा हो, तो आजाओ क्या कर रहे हैं, देखते हैं, तो n, number of lunchbox input करा, n, x और y input करा, जो मिरकों यहाँ पर x और y समझ रहे हो न, चाहिए, कि इस वाले का sum x से greater than equal to, इस वाले का sum y से greater than equal to चाहिए, वेक्टर ले लो, store करने के लिए lunchbox में दोनों product, a और b, ठीक है, दो चीज़ आ रही है है, हर lunchbox म और साथ-साथ, first वाले का और second वाले का sum भी store करो, तो first वाले का इसमें, second वाले का इसमें, तो a और b, n बार iterate करा, a और b को input करा, और इसको zoom कर लो, जूम नहीं होता है, चोले चोड़ो, तो a और b input करा, sum x, a वाले sum में a डाला, b वाले sum में b डाला, b में push कर दिया, a, b, ठी इसके बाद मैंने minus one वाली condition, question में बताया, अगर impossible वाला case आ रहा है, तो उसको सबसे पहले सोचो और समझो क्या है, तो इसमें क्या है वो case, कि अगर सारे lunchbox select कर लो, झाले हाँ झालेS अगर, तो आगर में आगर सम्आड़ो, झाले कि अगर अभितिर, प्सावड़ो, प्सावरो, तो उसके झालेसीए, तो बता नहीं है, तो इसमेरी कोईने, कर नहींद कर दो कि तो अब तो बढ़िया चल रहा है अब सही है, माईक अब सही है छीक है तो करें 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 वापस से कंटीन्यू कर रहे है यस इस गुड़ अब ठीक है चलो तो कहां पर थे हम अब ओके अब एक थाइंक्स वर इंफर्मिंग में अन इंस्टाग्म अब बढ़िया रहता है ऐसे एकदम से बता दो तो क्योंकि मेरे को स्क्रीन दिखनी रहा होता हमेशा तो मैं फ्लो फ्लो में कहीं पढ़ा दूँ और यहां पर स्ट्रीम यह उफ है तो कहां पर थे हम कहां पर थे कहां पर थे भई वीएस कोड में थे न तो वीएस कोड में यहां पर दे इंपॉसिबल वाला केस हमने देख लिया था फिर हम आये वापस हमने का भई डीपी है अरे है यह तो इनिशिलाइज कर दिया हमने इसको मैक्सिमम वेल्यू से क्योंकि हमें मिनिममम वेल्यू निकालना है हमें क्या करना है मिनिममम लंच बॉक्स का नंबर चाहिए जिससे की हमारी कंडिशन सेडिस्फाय हो जाए तो अगर मिनिममम चाहिए तो इनिशिलाइज का करेंगे मैक्सिमम से फिर लेकिन एक चीज हम दियान रखेंगे कि 000 का answer intermax नहीं होगा क्यों क्योंकि zero number of elements है जो हम consider कर रहे है zero हमें वह चाहिए यह जो एके यह जीडो है यह जीडो है यह जीडो है एन जीरो एक जीरो यह जीरो तो कितने लंच बॉक्स सेलेक्ट करने पड़ेंगे क्योंकि मै जीरो लंच बॉक्स करूंगा तो भी ये condition satisfy कर दूँगा समझ रहे बात को कैसे zero number of elements है zero sum चाहिए AI का zero sum चाहिए BI का AI वहने समझाया था आपको one note में इससे पहले तो ये base case है ठीक है कि भई इस zero और ये x zero और y zero ऐसा समझो कि x और y दो variable आ रहे दे ना कि इससे greater लेटर चाहिए अपने को इतने लंच बॉक्स से लेट करो कि लंच बॉक्स के फर्स्ट प्रोड़क्ट का सम एक से बड़ा आजाए ग्रेटर दन इकुल टू आजाए लंच बॉक्स के इस सेकेंड प्रोड़क्ट का सम वाई से ग्रेटर दन इकुल टू आजाए तो अगर x y zero हो जाएंगे तो एक भी लंच बॉक्स सलेट करने की ज़रूरत नहीं है तो zero answer है ठीक है तो ये base case बहुत important है इसको ध्यान में रखना फिर मैंने लगा दिये भई लूप बहुत सारे क्या क्या लगा दिये हैं देखते है रिकर्शन से करा था आए आज का डीव अफ्टर कॉंटेस बहुत बढ़िया एवरीवन लेफ्ट कोई बात नहीं है रा जाएंगे सब आप हो ना कोई दिक्कत नहीं है अब आजाते हैं लूप पे नैपसेक की तरह आपने रिकर्शन से करा रहा है तो यह मैं आपको बता रहा हूँ इंट्रेटिव तरीका क्योंकि मैंने ऐसे करा है तो आप करोगे क्योंकि dpi क्या था i यहां पर जो i था वो क्या था कि इतरे number of elements consider करने के बाद समझ रहे हो तो मैं bottom up approach में क्या करूँगा 1 से start करूँगा जीरो के लिए तो अपने को पता ही है 1 से start करूँगा कि एक select करूँगा अगर मैं सिर्फ पहला element consider करूँ तो मेरा answer क्या आ सकता है तो भई मैंने करा i1 के लिए solve करा फिर i2 के लिए करा फिर i3 के लिए तो भई सब कर रहा हूँ तो i1,2,n का एक loop हो गया ठीक है उसके बाद j और k जो ये दोनों वेर ये बले है x और y के वो है j और k तो मेरे को पता है x और y मेरे को चाहिए मेरे को x और y के लिए निकालना है तो मैंने maximum limity x और y डाल दी ठीक है और मैं फिर iteratively bottom up approach में आगे बढ़ रहा हूँ ठीक है constructive way में आगे बढ़ रहा हूँ j और k के लिए उसके बाद ये मैंने 4 condition लगा दी ठीक है अभी 4 condition क्या ये देखते हैं और फिर उसके बाद मैंने last में क्या गरा मैंने का भाई n elements consider करने के बाद x और y के लिए मेरा कितना minimum number of lunchbox लगेगा तो मैंने का भाई ये answer है dp में तो वह store कर रहे थे ना ठीक है अच्छा screen size अब को दिखनी रहा हूँ okay okay एक minute एक minute sorry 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 तो shift tab मारते है अब इधर आ जाएगा और इसको भी shift tab मार देते है थोड़ा और पीछे आ जाएगा और इसको भी shift tab मार देते हैं ये भी पीछे आ जाएगा ठीक है इसको भी shift tab मार देते हैं ये भी पीछे आ जाएगा ठीक है actually size ना reduce होनी पाएगा वो ना मतलब ऐसी setting करी भी है तो अभी के लिए चलाते हैं इजे तो डीपी समझ में आई ना तीन लूप लगा रहा हूँ सारे elements में iterate कर रहा हूँ क्योंकि मेरा i elements को consider करके मैं कुछ answer construct कर रहा हूँ तो i को मैं बढ़ाता जाओंगा हर iteration में और j और k को देखते हैं कैसे use कर रहे हैं तो j और k के लिए मैंने loop लगाया हूँ है maximum limit x और y है अब ये चार condition लगा रहा हूँ ये चार condition देखो क्या है ठीक है तो ये चार condition लगाने के बाद मैं answer print कर दूँगा dp n x y मतलब n elements consider करने के बाद x total sum और y total sum यह से जादा greater than equal to x greater than equal to y लाने के लिए कितने minimum lunch box चाहिए वो मेरा dp store करेगा तो मैं क्या करूँगा current configuration के लिए answer निकालूँगा जो भी i, j के current है तो मैंने क्या कहा कि मेरे को currently j और k चाहिए j sum चाहिए और k sum चाहिए तो मैंने कहा कि अगर j से बड़ा है condition 1 देखो ध्यान से ठीक है बिलकुल ध्यान से देखो तो condition 1 क्या है चार condition में answer खतम हो गया ठीक है तो condition 1 ये है कि भई if current element या current lunchbox lunchbox satisfies our condition ठीक है जो current lunchbox है i तो मेरा ज्यादा time d में क्यों लगा क्योंकि मैंने i-1 की जगा i लिखा हुआ ता यहां मैं गड़बड कर गया जो कि i-1 लिखना था बस ये गलती थी बागी तो कोई थी क्योंकि मैं यहां पर one based indexing में जर रहा हूं क्योंकि जो मैं सोच रहा हूं कि one lunchbox select करूँगा फिर two करूँगा तो इसलिए मैंने यहां पर one ले लिया लेकिन यहां पर मैंने minus one नहीं करा तो गड़बड हो गई तो यह चीज बहुत ध्यान की में रखा करो आप अगर आप भी iterative way में से चलते हो तो ठीक है ध्यान से देखना बिलकुल आगे क्या हो रहा है कि भाई J और K दोनों से greater than equal to R तो ठीक है J और K दोनों से greater than equal to R अगर current lunchbox का first product हमारे required से जाधा है जो कि हमें चाहिए current lunchbox का second product हमारे required से greater than equal to R जो कि हमें चाहिए तो हमने का भाई current वाले को include कर लेंगे answer आ गया minimum lunchbox चाहिए थे तो मैंने का minimum कितना होगा एक तो चाहिए ही होगा ना एक ले लिया तो IJK में one डाल दिया कि minimum lunchbox इस configuration के लिए IJK के लिए मेरे को one मिलेगा बहुत बढ़ी है एक condition समझ में आई न अब दूसरी condition क्या बन सकती है कि भाई अब यह दो चीजे है और दोनों में दो दो possibility है तो दोनों में दो दो possibility है टोटल कितने बनेंगे चार case बनेंगे तो देखो जरा अभी मैंने पहले को satisfy कर दिया था अब मैं कहे रहा हूं पहला satisfy नहीं हो रहा है सिर्फ इस lunch box से लेकिन दूसरा हो रहा है ऐसे फिर पहला हो रहा है दूसरा satisfy नहीं हो रहा है आई जे के क्या होगा या तो मैं मेरे बास दो option है मैं current learnch box को लूँगा या तो नहीं लूँगा मेरे बास दो option है ठीक है तो यहां पर भी आप यूज कर सकते हो यह min of dp तो current को नहीं लूँगा तो i-1 में जाओंगा क्योंकि मैं i elements consider कर रहा हूँ तो पिछले वाली state में i-1 से current वाला element मैंने add कर रहा है lunchbox add कर रहा है और मैं answer निकाल रहा हूँ तो अगर मैं गो current को add नहीं करना है तो previous में जो answer आ रहा था वह यह भी का answer होगा तो मैंने का i-1 jk ठीक है dp की state समझना बहुत जरूरी है और पान ऐसे समझ सकते आप तो या तो मैं current lunchbox को include कर रहा हूँ या तो नहीं कर रहा हूँ नपसेक वाला idea तो कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ तो dp i-1 jk योगी मेरे को minimum answer चाहिए तो मैं all possible का minimum ले रहा हूँ तो without including मतलब exclude करके जो answer आ रहा है वो include करके जो आ रहा है include कर दिया 1 plus plus क्या करोगे भाई v i-1 और first यह वाली condition satisfy नहीं हो रही थी ना तो मैंने क्या का कि जितनी बच गई यह मेरे को j से greater than equal to चाहिए था लेकिन यह नहीं कर रहा है लेकिन मैं इसको include कर रहा हूँ तो इतना तो मिल गया ना तो जितना बचा उसका previous state में क्या answer था previous state में remaining का क्या answer था कितने lunchbox चाहिए थे तो मैंने का j minus जो current lunchbox का है वो कर लो और जो भी answer आ रहा होगा previous state में यहाँ पर मैंने zero कर दिया क्यों कर रहा क्योंकि current lunchbox से मेरा यह वाला condition तो satisfy हो गया j और k x और y दो थे x से greater than equal to चाहिए था y से greater than equal to चाहिए था अभी मैं x y पर iterate कर रहा हूँ मेरा x यह है y यह है तो यह तो satisfy हो गया न तो previous state में मैं इसको requirement में रखूंगा ही नी previous state में बस इसको requirement में रखूंगा जो कि मैंने रख दिया ठीक है तो i.j.k से यह build कर लिया फिर दूसरे case में similarly ऐसे ही कर दिया यह वाला satisfied था यह वाला नहीं था इसके लिए zero कर दूँगा और इस वाले के लिए में जो भी remaining था उसके लिए previous state में answer ढूंड लूँगा और otherwise अगर दोनों ही satisfy नहीं हो रहे है current state से तो वही करा मैंने exclude कर दो या तो या तो current को include कर दो current को include करोगे तो इसमें भी कुछ remaining होगा इसमें भी कुछ remaining होगा answer आ जाएगा तो यह चार condition लगाया dp array build करते गए bottom up approach में finally मेरे को पता चल गया कि भाई कितने अपने को lunch boxes चाहिए थे n elements को अगर हम consider करें और x और y हमारा वो variable हो जो first product और second product के sum के less than equal to होना चाहिए तो काफी basic problem है अगर आपको ये ठीक है तो एक बार ना मैं इसको पीछे कर देता हूँ तो आपको और थोड़ा clear दिख जाएगा ठीक है yellow yellow ठीक है और ऐसा करते है ना इसको enter ही मार दो तो और clear ही दिख जाएगा पूरा चुपाने की क्या ही जरूरत है yellow ठीक है और इसको भी लो तो इसमें भी doubt है तो बोलो bottom up knapsack problem करो नहीं करी है तो ठीक है जिसने knapsack नहीं करी है वो पहले knapsack करके आओ और उसके बाद ये problem must do है must do coding round में आने के लिए मतलब मैं तो दे दूँँगा अगर मैं इंटर्व्यू लेंगा न तो मैं इंटर्व्यू में पूछ लूँगा ये problem तो आपको फिर थड़ सी और practice की जरूरत है समझ रहे हो like चाहिए मेरे को वीडियो पर इसी बात पर dp बढ़ रहे है dp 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 problem बड़ी must है मैं try करूँगा इसको जब मैं dp dsa में पढ़ाऊंगा तो इस question को भी दुबारा लेके आऊ बड़ा must problem है खतरनाक ऐसी napsack की बहुत सारी modification मनती है मेरे को याद आ रहा है एक sapient company है उसके paper में भी आया था coding round में napsack same problem napsack बस change करा वा था ऐसे की पता ही नहीं चल रहा था काफी लोग रह भी गए करी नहीं पाए लेकिन अपन ने तो कर दिया आई जी तो बोलो किसी को doubt है तो चार condition में doubt है क्या किसी को चार condition क्यों बन रही है क्योंकि ये चीज 2 है j और k 2 है j क्या x को iterate कर रहा है k क्या कर रहा है y को iterate कर रहा है ठीक है x और y क्या था जो हमें initially problem में चाहिए थे कि यही तो मेरे condition में आ रहे थे N तो हमारा क्या है? N number of lunchboxes है ऐसे lunchboxes select करो, minimum lunchboxes select करो जिससे कि X, Y की जो साथ condition थी, वो satisfy हो जाए क्या थी? Sum of first product of every lunchbox selected should be greater than or equal to X similarly for Y Sum of product, second product of all lunchboxes selected should be greater than or equal to Y समझ रहे हो? तो यह है problem और यह है solution बोलो कोई doubt हो, तो N cube का solution है 300 x 300 x 300 और space B 300 x 300 x 300 तो सारा memory limits, time limit में आरहा है तो solve कर देंगे भाई दिट studied, DSA by, all by your own or you took some course for it नो, no course, no course, no course, but ले सकते हो इंडिविजुल पर डिपेंड करता है, course की जरुत है या नहीं है एक kickstart के लिए आप course ले सकते हो, अगर आप course ले भी लोगे, तो भी आप perfect नहीं हो पाऊगे और course नहीं लोगे, तो भी आप perfect हो सकते हो, दोनों बाते हैं ध्यान में रखना ठीक है, वो बस एक kickstart है, उसके बाद आप basics layer कर लेते हो और आप आगे बढ़ जाते हो course as in मेरे को फाइदा नहीं हुआ, लेकिन मैंने एक course लिया था, मेरे को याद आ रहा है, first year में मैंने एक course लिया था, कुछ लेकिन उससे मेरे को कुछ भी फाइदा नहीं हुआ, DSA के नाम पे language सीख ली मैंने बस, ठीक है, लेकिन वो मैं खुछ से बहुत बढ़िया तरीके से कर पाया बाद में उनने DSA data structure, competitive में गुसा, फिर धीरे धीरे चीज़े सीखी, problem solve करी और फिर हो गया, ठीक है लीट कोड करते रहें, yes, लीट कोड बेस्ट है, interview type की problems के लिए, एकदम मस्त मजे आ जाएंगे, competitive मज छोड़ना, अभी भी काऊंगा, मेरे इसाब से best है, जब तक आपको उसका use चाहिए, जब तक करो, फिर छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं है, सब नहीं करते हैं, बहु अधिकरादी के चक्कर में रह गया था, तो मैंने डी में क्या गलती करे थी, मैंने बताया था, क्या थी वो पताया, I को I-1 है न यहापर जो, यह I-1 दिख रहा है, क्योंकि मैं I को I-1 लेके चल रहा हूं, इसले मैं को I-1 करना पड़ रहा है, current lunch box के लिए, तो मैंने पर error नहीं आ रहा था, ठीक है, error आई नहीं रहा था, error आता कि इंडेक्स आउट ओफ बाउंड जा रहा है, तो मैं समझ जाता, error नहीं आ रहा था, wrong answer आ रहा था, इसले हो गई गडबड सारी, ठीक है, तो यहाँ आएगा minus 1, इस चक्कर मेरा time कराब हो, जे और के ही तो हमारी condition satisfy कराएंगे, तो अगर एक ही lunchbox से उपा रहा है, तो वो देख लिया है, मतलब basic यह है कि current lunchbox को include करूँ या exclude करूँ, उसकी चार condition मैंने बना दी, कि भई include करना है या exclude करना है, अब जो भी करना है, आप देख लो condition के हिसाब से, आंसर आजाएगा, ठीक है, तो मैं greedy से try करता रहा, greedy का मैंने शुरू में बता दिया कि क्यों नहीं होगा, constraint नहीं कहरें और example भी दे दिया, ठीक है, तो अगर आपको यह दिख रहा है, अच्छा दिख नहीं रहा, रुको, मैं यहाँ पर ना, void solve के उपर चार line लिख के रखता हूँ, जिसमें तीन line यह होती है, चार नहीं, छे line लिखता हूँ, तीन यह होती है, DP, मैं रहा हो कि मेरे को पता है कि मैं skip कर जाता हूँ कई बार DP की problem, कुछ और ही सोच रहा होता हूँ, तो मेरे को उसको लिखने के लिए, यहाँ पर क्या लिखा है भाई है मैंने, DP से सोच, DP से सोच, DP से सोच, यह लिख के रखो आप समझ रहे हूँ, तो यह हमेशा दिखेगी न, तो DP वाले problem पकड़ में आ जाएगी एक दम से, EF कुछ hint यार मैंने, मतलब सही बता रहा हूँ, question ट्राइ नहीं मारा, तो hint क्या ही दू, मेरे को खुदी नहीं आता भी हूँ, ठीक है, मैं ट्राइ करूँगा, अगर मैंने करा, तो मैं सब्मिट भी मारूँगा, तो मेरा solution आप देख सकते हो, फाइदा ले सकते हो, क्योंकि मैं solution ट्राइ करूँगा, clean रखने कि जिससे कि आपको समझ में आजाए, और कोई डाउट हो तो कमेंट में इसी वीडियो के पूछ ले न, ठीक है, अगर मैंने solve करा और मैंने submit करा, तो आपको कोई डाउट आया हो solution में, तो आप मेरे से पूछ लेना है आप, ठीक है, तो DP में कोई डाउट, time complexity, n-cube, space complexity, n-cube, impossible का case, otherwise DP, ठीक है, initializing DP, फिर performing DP, और हो गया काम, चार condition, चारो में include कर लो, exclude कर लो, current lunchbox को include कर लो, current को exclude कर लो, दोनों case को handle करके, handle करके current state को, DP, I, J, K, को minimized value दे दी, last में DP, N, X, Y, print कर दिया, answer आ गया, चीक है, आगे बढ़ रहे है, तो, उह, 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 यह, यह, लो बढ़ बढ़ गया है, तो problem, C हो गया था, D हो गया था, A और भी और देखना है, एना, तो, आ जाओ वापस, ठीक है, आगे वापस, तो यह कौन सी problem है, भाई, यह है, C problem है, C problem है, तो कोई दिक्कत नहीं है, इसमें, C तो हमने देखी लिया था, D पे थे, D भी देख लिया, constraint पे ध्यान दो, DP, minimize करना है, problem है, maximize करना है, constraint पे आए, DP की feel आई, greedy को fail करा, फिर DP में आगे बढ़े, knapsack करा, include कर लो, exclude कर लो, current lunch box को, ठीक है, अब आते हैं, problem B पे, ठीक है, इसको देख लो, यह क्या है, फिर आगे बढ़ते हैं, तो, A और B तो असान थे, मेरे साब से, अगर हो ही गए होंगे सबसे, तो, Meritozo, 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 क्या कहा रहा है भाई, यूर गिवन थ्री स्रीं, S1, S2, S3, consisting of lowercase English letters, and a string T consisting of 1, 2, 3, concatenate the three strings according to the characters in T, and print the resulting string, formally confirm, confirm to the following instruction, for each integer I, such that I is, समझ रहे हो, तो I जो भी होगा, वो T के लेंथ में जाएगा, indexing one-based में, मतलब कुल मिला के करना है, कि T string में iterate करना है, 1, 2, 3 में से ही कुछ होगा, क्योंकि तीनी string हैं हमारे पास, जो भी current character है, मान लो 1 है, तो इसको string को print कर दो, 2 है, तो 2 print कर दो, वह ही कह रहा है, 1 corresponds to A, 2 corresponds to 2, 3 corresponds to 3, बस यह ही कह रहा है, तो यह ही है, बस तीन string input करो, T का जो भी character है, उसे साब से print कर दो, इसका example ले रहा हूँ है, T है, 1, 3, 2, 1, पहले 1 है, तो मैंने मारी print कर दिया, ठीक है, फिर 3 है, तो जो जो प्रेंट, जो भी है, S, Z, Z, O, जो भी print कर दिया, फिर 2 आ रहा है, तो 2, T, O, प्रेंट कर दिया, ठीक है, फिर 1 आ रहा है, तो मैरी print कर दिया, कुछ भी नहीं है, मतलब इस string में iterate करो, और सारी string को print करते जाओ, बहुत असान प्राब्लम है, कोई बड़ी बात नहीं है, C, आज बहुत टाइम कंजूम कर रहा है, करो, करो, प्रेक्टिस करो, मज़े आ जाएंगे आपको, चीक है, चलो, भाई, चलता हूँ, भाई, आपके, नूब कोडर, दुरूव, अलके में ले रहे थे, आप मेरे को वेटा, याद रखेंगे अब तो में, तो यह हो गया, ऐसे ही है, बस कोड दिखा देता हूँ, फॉर्मालिटी है एक तरीके की, क्योंकि बहुत असान कोड है, जरूरत नहीं है दिखाने की, बट कोई बात नहीं दिखा देते हैं, तो B प्रॉब्लम है न, P प्रॉब्लम, देखके जाओ है न, क्या पता आपको कोई समझने, सीखने को मिल जाए, तो प्रॉब्लम बी जो है अपनी, प्रॉब्लम बी एरी, पेश्ट, तो हर टेस्ट केस के लिए, कॉल कर देगे, एक ही टेस्ट केस आता है, एक होडर में, तो वेक ही बार कॉल होगा, क्या हो रहा है देख लेते हैं, तो यह देखो, यह रेकमेंट, dp से सोज, dp से सोज, dp से सोज हो जाना, इसा कुछ लिखके रखा करो जो आप बहुत बार गलती करते हो, तो मैंने लिखा हुआ है, चीक है, तो देखो प्राबलम क्या है, तीन स्ट्रिंग इंपुट आएगी, एक T इंपुट आएगा, तीनों स्ट्रिंग को इंपुट करा मैंने वेक्टर में, ठीक है, और T को भी फिर T के सारे करेक्टर पे इत्रेट करा, और जो भी इत करेक्टर है T का, उसको इंटीजर में चेंज करके, माइनस वन कर दिया, क्योंकि 1, 2, 3 होगा, लेकिन अपने को प्रेंट कौन सा कराना है, जीरो बेस्ट इंडेक्सिंग में, 0, 1, 2, तो जो भी होगा, माइनस वन करा ये वाली स्ट्रिंग मेरे को करेंटली प्रेंट करानी है, तो मैंने V वेक्टर में जाके ये वाली स्ट्रिंग को प्रेंट करा दिया, तो कितना असान प्रॉबलम है, है न, वह या 3 बता देना, 3 मैंने बता दिया है विना, सबसे पहले हमने C ही डिसकस करा था, उसके बाद D करा, अब B पे आए हैं और फिर A पे जाएंगे, ठीक है तो मैं ये न, order जो भी explanation का होता है, मैं comment में हमेशा add करता हूँ, जिससे कि जो भी नया आता है देखने के लिए, viewer हमारे वो देख ले, कि क्या order है तो उस हिसाब से वो आगे पड़े तो ये असान है, code कोई दिक्कत वाली बात नहीं है बहुत असान, चीक है इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, string input करी vector में डाली, और t के character के हिसाब से हमने print कर दिया, चीक है तो भाई, cf की बारे में कुछ बताओ, cf में rating की improve होता है, भाई, 3 yes हो गए है, भाई, अभी तक तो max 3.30 हुआ है 14 हो नहीं हुआ है, तो क्या करना चले इसकी बारे में करेंगे बात, अच्छा, message retract हो गया message delete हो गया है, लेकिन अने पढ़ लिया तो practice ही कर सकते हो, यार practice करो और नहीं चीज़े सीखो जैसे जैसे problem नहीं हो रही है अप solving करो contest के बाद contest के बाद अपनी ID पर जाके submission जरूर देखो अपने की आपने अप solve करा था या नहीं करा था या contest खतम हूँ, आप भूल गए ऐसा मत करना, ठीक है तो problem A पर बढ़ते हैं contest को अप solve करना सीखो मेरे से E नहीं हुआ तो मैं try करूँ आई लेकिन मैं मानलो नहीं भी कर पाया क्योंकि मैं और भी बहुत सारी सीज़े कर रहा हूँ आपका main focus होना चाहिए इस पर क्योंकि आपको इसमें अभी काम करना इससे आपको फायदा होगा, समझे रहे हो जो भी आपका A मैं, यह आपको चाहिए चाहिए तो practice करो ना भाई आजाओ वापस, problem A पर कहां गई problem तो यह रही problem ठीक है, problem A पर आचुके हैं हम atcoder quiz 2 ठीक है यह बहुत असान problem इसमें क्या है in the kingdom of atcoder where there is a standardized test of competitive programming proficiency an examinee will get a score out of 100 and obtain a rank according to the score ठीक है 100 में से कुछ marks मिलेंगे और उसके साब से rank आएगा तो novice कौन है, जिसका 0 to 40 की range में है intermediate कौन है, 40 to 70 की range में advanced कौन है, 70 to 90 वाला और expert कौन है, इसका 90 अबव है तो यहाँ पर आप देख सकते हो की 0 पे inclusive है, 40 पे exclusive है मतलब समझ रहे हो, 0 include हो रहा है मतलब यह कौन से bracket है बता देता हूं मैं sketchbook पे आजाओ एक बार अभी बता देते हैं भाई तो यह क्या कह रहा है यह कह रहा है पहला जो range है वो यह है 40 included नहीं है, 40 अगर include हो जाएगा तो नेक्स्ट वाले में पहुंच जाएगा 40 to 70 फिर ऐसे ही 70 to 90 ठीक है और फिर 90 अबव ठीक है, 100 ऐसा कुछ तो 100 पे लगा सकते हैं क्योंकि 100 max है तो इसमें क्या होगा, novice newbie newbie हो क्या आप और यहां पर होगा intermediate इसमें होगा advanced ठीक है, इसमें होगा expert so I am an expert on good forces okay तो समझ रहे हो बात को यह होगा आपका तो आपको बताने है कि भाई, अभी कॉनसी window में है problem बता देता हूँ तो अभी कॉनसी window में है, हमारा marks गिवन होगा x तो हमें बताने है x कॉनसी window में है अगर मानलो इस window में है तो उसको next window में पहुचने के लिए कित्ता लगेगा तो मानलो इस window में 60 score है तो next में पहुचने के लिए minimum 70 चाहिए तो 70 minus 60 10 marks और चाहिए ये हमें print करना है ठीक है मानलो इस वाली range में अभी currently 9 marks है तो इसके next वाले में पहुचने के लिए minimum 40 चाहिए तो 40 minus 9 उसको और needed है इतना और plus करना पड़ेगा तो बस ये बताना है तो कुछ भी नहीं है ठीक है इसमें कुछ भी नहीं है इसका मैं बता देता हूँ आपको फटा फट से problem A है न ये problem A ये लो भाई problem है आगई आपकी ये तो problem है में कुछ भी नहीं है X को input करा जो भी score है उसका currently मैंने का अगर वो first range में है यानि कि उसको second range में जाने के लिए minimum 40 चाहिए क्योंकि जो first range है वो कौन सी है 0 to 40 ये वाली तो open है 40 पे दिखना open ठीक है तो 40 next वाले में आ जाएगा तो 40 में चाहिए तो 40 minus X अगर second में है तो तो मैं order में चेक कर रहा हूँ पहले first फिर second फिर third फिर fourth ठीक है ऐसा क्यों कर रहा हूँ क्योंकि मान लो अगर X 10 है और मैंने ये वाली condition पहले चेक कर ली तो मैं क्या print कर दूँगा 90 minus 10 लेकि वो गलत हो जाएगा तो अगर वो 10 है तो इस range में है इस वाली में तो उसकी next range कौन सी होगी उसकी next range होगी 40 से 70 वाली ठीक है तो अभी मैंने उसको 90 वाली में भेज दिया लेकिन उसकी range थी 40 to 70 next तो current range से next में भेजना है कितना score लगेगा ये बताने है तो current निकाल लो ये है तो उसके next में भेज दो ये है तो next में ये है तो next में otherwise अगर 90 से 100 वाली range में है तो अगली range तो कोई होती नहीं है वो तो maximum range है तो क्या print करना है expert तो मेरे wrong answer आया था क्योंकि मैंने यहाँ पर expert को e capital print कर रहा था दो गलत answer submit मारने के बाद मैंने देखा कि ये तो छोटा ही है तो मेरे को पता चला तो यही problem है यही है answer है did you use algo expert? नहीं नहीं भाई, algo expert क्यों use करेंग यार मैंने नहीं करा निहाल के nope, yes तन्मोय ने सही answer दिया भाई अब brag कर रहे हैं, कर लो बेटा, कम मजे लो बेटा ठीक है, like करो वीडियो को, मजे कम लो तो problem है में कोई doubt है तो बताओ देखो, invisible bottle, जादू, देख पा रहे हो चीक है जी, A, B, C, D clear है, इसमें तो लगता नहीं कोई doubt होगा, doubt होगा तो most probably C में होगा अगर comparator नहीं आता, D में होगा अगर DP नहीं आती, DP नहीं आती, एक ही सुझाव है, नैपसेक सॉल्व करो, solution एक ही है उसका और दूसरा, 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 दूस नहीं आता, उसके लिए वीडियो का आपको लिंक तो अभी दे नहीं सकता, लेकिन प्लेलिस चेक करो, DSA using C++ नाम से इसी चैनल पे, उसमें एक वीडियो है, inbuilt sort plus comparator, वो वीडियो जाके देख लो, comparator एक नंबर समझ में आ जाएगा, ठीक है, थर्ड बाला बता दिया था मै तो आजाओ आपस आजाओ भाई, एक वाइड कोडर पे, तो यह है, problem A, find the minimum number of extra points needed to go one up, समझ दो एक उपर जाना है, अगर इसमें तो इसमें आना है, इसमें तो इसमें आना है, इसमें तो इसमें जाना है, अगर इसमें तो expert प्रेंट करना है, तो यहाँ पर ध्यान रख ग क्योंकि 100 तक काई range है, और प्रेंट कर दिया, तो A problem बहुत असान है, D problem भी हमने देख लिया, DP, C problem भी हमने देख लिया, कापी असान है, और लेक्सियोग्राफिकल था, order नया बना कर और sort कर दिया, comparator रियूज करके, B problem क्या है, तो जो कह रहा है वही करना था, T के characters के order में string sprint करनी है, बस, for loop लगा हो गया, तो overall बहुत असान तो नहीं कहूंगा, A और B तो असान थे, C comparator असान है, अगर आप थोड़ा बहुत experience हो, D में अगर थोड़ा बहुत और experience हो, DP से तो कर लोगे, बागे EF मेने पढ़ा नहीं, और इतना ही करने लाइक होते है, अपने ले जादा नीचे जाओगे, तो बेटा हवा हो जाओगे, तो जादा बड़ा इम्मत रखा करो, initially, अभी के लिए रखो कि ये दोनों करने हो, ये दो जब अपसॉल कर लोगे, फिर रखो ये दोनों करने हो, अब कहोगे चारो करने है, करा एक भी नहीं, तो दिक्कत हो जाती है तो A, B, C, D, कोई डाउट हो तो बोलो, डाउट है, डाउट है, डाउट है, डाउट है, डाउट है, थैंक्स फर दे क्लास, पढ़िया अशीश, बढ़िया असी आके, हस्ते खेलते रो, भाई, बाई, कॉमपटेटेव में ऐसा कुछ नहीं कि मुछको कुछ फाइदा नही हुआ है, बट कुछ सीखने मिले मुझको, नियू टेक्निक और आइडियाल को मच मूर, रेटिंग इंप्रूव, देखो, रेटिंग में न, यह नहीं होता कि आपको आता है, यह नहीं, आता है, बाद में कर लेते हो, कॉन्टेस्ट को, समय नहीं कर पाई, स्पीड, समझे स्पीड भी एक बहुत बड़ा फेक्टर होता है, यहां पर, तो स्पीड कैसे आती है, प्रैक्टिस से ही आती है, आप क्या करो कि भई, आप ए प्रॉब्लम बहुत स्लो करते हो, ठीक है, आपको दो मिनिट में कर लेना चाहिए, नॉर्मल जो ए आता है, सी एफ का, लेकिन आप 10 मिनिट लेते हो, तो आप क्या करो, यही प्रैक्टिस करो, बहुत सारे, समझे रहे हो, 40-50 यही प्रॉब्लम प्रैक्टिस करो, तो स्पीड आएगी, सोचना जल्दी आ जाएगा, तो ऐसे करके भी आप स्पीड को बढ़ा सकते हो, सर कहा का कॉंटेस्ट है, एट कोडर है, बिगिनर कॉंटेस्ट, 219, तो चीक है, फिर चलते हैं, फिर आजाओ, वापस, एट कोडर बिगिनर, 219, एंड करते हैं इसको, तो 219, टेलिग्राम जरूर जॉइन करें हमारा, टेलिग्राम, लिंक्स मिलेगी बहुत सारी, और काफी डिस्कॉशन के मौके मिलेंगे, एंड अनॉंस्मेंट्स, लिंक्स, बहुत कुछ आता रहता है, तो जरूर जाइन करो, डिस्क्रिप्शन में सारी डीटेल है, एंड लाइक जरूर करो वीडियो को, चैनल और वीडियो को भी शेयर करो, एंड सब्सक्राइब करो, मिलते हैं नेक्स टाइम, छीक है, कोई डा सब्सक्राइब करो, और क्या, देखो, वन वर्ड आंसर होता है, जो लोग बोलते हैं, बीस मिनिट की वीडियो बनाओ के, हाव तो सॉल्ल प्रॉब्लम ए और कोड फोर्स ठीक है, तो वो आपको पागल बना रहे है, क्योंकि आपको सिर्फ प्रैक्टिस करनी है, और कुछ इसको कंसिस्टेंटली करोगे, आपकी रेटिंग ऐसे उपर जाएगी, कैसे जाएगी, ऐसे उपर जाएगी, आपको पता भे नहीं चलेगा, ठीक है, तो जाधा सोचना है नहीं है, जाधा ज्यान नहीं लेना है, काम करने है, ठीक है चार से दस मिनिट में लगता है दो मिनिट में करो ठीक है, तीन मिनिट में करो अंडर फोर मिनिट करो, अंडर पाँच मिनिट तो हो जाना चाहिए इतनी प्रैक्टिस करो ठीक है तो इसी नोट पे चलते हैं, बाई-बाई See you again in the next video और मजे करो ठीक है प्रेक्टिस करो अप्साल दरू करना and see you